So hello everyone, कैसे हैं सब लोग? I hope सब लोग बहुत परफेक्ट होंगे और सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। तो यार जैसा कि आप यहाँ पे थंबनेल में देख पा रहे हो कि formula that you will forget in GATE 23, तो ऐसे बहुत सारे फॉर्मूलाज रहेंगे और बहुत सारे ऐसी इक्वेशंस रहेगी, बहुत सारे ऐसे नोट्स रहेंगे जो आप एग्जाम में जरूर से जरूर गलती करने वाले होंगे। ठीक है, तो gate 23 के लिए जितने भी स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहे हैं उन लोगों को इन गलतियों से बचाने के लिए, या फिर मैं ऐसा कहूं कि जब वो gate exam देके निकल रहे होंगे तो उनमें से उन स्टूडेंट के नंबर कम करने के लिए कि जिनका ये थॉट रहे कि सिली मिस्टेक हो गया था, उन सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करने के लिए ये सेशन आप लोगों के लिए बेस्ट होने वाला है। मैंने आपको इसका स्केड्यूल भी दिया था, तो मैंने आपको इस तरीके से बताया था कि जो भी GATE Adda247 की टीम है वो अगले 20 दिनों में आपको 8 सब्जेक्ट का ऐसा सेम फॉर्मूला शीट्स और रिवीजन देने वाली है। जो भी मैं इस फॉर्मूला शीट पे लिखूंगा, in the end of the lecture आपको इसी, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको वो मिल जाएगा, तो उसको आप अपने पास रखिए, उसको ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करने की कोशिश करिए, क्योंकि whatever the main formula that are available in transportation engineering मैंने आप लोगों को इस, इस वीडियो में जरूर बताए होंगे। ठीक है, तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं हमारी बातों को। Just give me a minute, थोड़ा सा कैमरा को स्क्रीन चेंज करते हैं हम। यस, तो <clears throat> हाँ, तो अब आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि formula that you will forget in GATE 23। तो what we have to do, we should not forget the formula in GATE 23। ये हमारा टारगेट होना चाहिए। तो देखते हैं यहाँ पे और बात करते हैं। तो आप लोगों को पता है यार, this is for all those students who are preparing for GATE 24। उन लोगों के लिए 5499 में आप लोगों के लिए एक कोर्स अवेलेबल है, गुरुकुल बैच, जो कि आप रजिस्टर कर सकते हैं यूजिंग कोड Y500। ठीक है, सिमिलरली अगर आप सीटीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो तो ये आप लोगों के लिए कोर्स अवेलेबल है एट the rate of 99। मैंने बोला यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए एक मैसेज दे रखा है, जब आप इसको डाउनलोड करोगे तब उस मैसेज को जरूर पढ़ना, इसलिए मैंने जानबूझ के अभी आपको मैसेज नहीं दिखाया है। There is one message from my side to all the aspirant who are preparing for GATE 23। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम transportation engineering. तो आप लोग जानते हो यार कि ट्रांसपोर्टेशन मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, तो मैं इसको उती, उसी शिद्दत से पढ़ाऊंगा कि आप लोगों को भी मजा आए और मेरे को भी पढ़ाने में उसी नेक्स्ट लेवल का मजा आए। ठीक है, तो चलिए आओ देखते हैं। तो यहाँ पे पहला जो मैं बात करने वाला हूँ, it is about the introduction. तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि इंट्रोडक्शन में हमने लिखा है कि हम पहले कैसे कैसे देखेंगे। तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे इंट्रोडक्शन में आप देखेंगे तो हमने यहाँ पे पांच पार्ट में चीजों को ब्रेक किया। One is introduction, second is geometric design, third is traffic engineering, fourth is pavement design and fifth is material. तो हम इन पांच पोर्शंस में देखेंगे। इसके लिए मैंने आपको पहले से ही एक PDF प्रोवाइड कर रखी है, तो इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। और ये बचे हुए के लिए मैंने अब आपको एक नोट प्रोवाइड कर रहा हूं, मेरे ही नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूं जो कि मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे बनाए हैं। ठीक है सर, ये बात तो हमारी समझ में आ गई। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो चलिए आइए थोड़ा सा और देखते हैं।
तो ये रहा आपका पूरा शॉर्ट नोट्स जो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए और एक टीचर के बनाया बनाए टीचर के थ्रू बनाया हुआ शॉर्ट नोट। ये पूरा मैंने अपने बोर्ड पे लिखा है, आप मतलब देख सकते हो कि ये मेरी ही राइटिंग है, तो कोई कंटेंट टीम नहीं, कुछ नहीं, मैंने आप लोगों के लिए ये नोट्स को क्रिएट किया है। तो आइए देखते हैं एक एक करके हर पॉइंट को, ठीक है। तो देखिएगा जरा यहाँ पे <coughs> स्टार्ट करते हैं अब हम अपनी बातों को। तो हम इंट्रोडक्शन पोर्शन से स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे अगर बात करोगे तो सबसे पहले पूछा जाता है जो आपसे, that is chronological order. अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के बारे में कोई भी आपसे बात करेगा तो हम बोलते हैं कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जनरली पूछा जाता है, एक या दो बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी पूछा गया है। तो what are the order जिस रोड में ये रोड फॉर्मेशन होना स्टार्ट हुआ, तो that is Roman road, Treguard, Metcalfe, Telford and macadam, ठीक है। ये ऑर्डर को हम लोग याद रखेंगे कि Roman road, Treguard construction, Metcalfe construction, Telford construction, macadam. और ये मैकेडम को हमने दो पार्ट में ब्रेक किया, one is W B M, second is B M. W B M का फुल फॉर्म क्या होता है? डब्ल्यू बी एम का फुल फॉर्म होता है वाटर बाउंड मैकेडम, ठीक है, water bound macadam. Water bound macadam आजकल क्यों यूज नहीं किया जाता है? क्योंकि गर्मी के दिनों में अगर आप बात करोगे तो आपको धूल धूल हो जाता है और बारिश के दिनों में बात करोगे तो मड फॉर्मेशन हो जाता है, इसलिए वाटर बाउंड मैकेडम को हम अवॉइड करते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बिटुमिनस मैकेडम को, तो यहाँ पे जो बाइंडिंग एजेंट आपको देखने को मिलता है बिटुमिनस मैकेडम में, वो कौन देखने को मिलता है? तो आपने बोला यहाँ पे bitumen is the binding material या बाइंडिंग एजेंट जो आपको देखने को मिलेगा। तो ये हुई पहली बात। सेकेंड हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, तो second is highway development in India. India में हाईवे डेवलपमेंट कैसे स्टार्ट हुआ? तो आपको पता है कि सबसे पहले जयकर कमेटी फॉर्म हुई। तो ये ईयर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसलिए मैंने डायरेक्ट ईयर्स के थ्रू आपको बात करी है। तो सबसे पहले आपने देखा Jayakar committee in the year of 1927, फिर आपने देखा सेंट्रल रोड फंड जिसको सीआरएफ भी बोलते हैं इन the year of 1929, फिर आपने देखा Indian road Congress 1934, central road research institute in the year of 1950। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये कैसे काम आएगा आपके। मैंने बोला जब भी आप टेस्ट देने वाले होगे ना, सिर्फ ये तीन घंटे के वीडियो को 1.5x की स्पीड पे देखना, आपको इतना इफेक्टिव रिजल्ट मिलेगा कि आप एग्जाम से पहले अगर 10 बार इसको रिवाइज कर लेते हो तो शायद ऐसा हो कि ट्रांसपोर्टेशन के अगर 10 क्वेश्चन होंगे तो आपसे 8 तो बनी रहे होंगे, ठीक है, 8 तो बनी रहे होंगे, ठीक। तो और बात करते हैं अगर हम इसके बारे में, तो यहाँ पे देखोगे तो मैंने आपको बताया Jayakar committee in the year of 1927, central road fund in 1929, Indian road Congress in 1934, और यहाँ पे बोला है central road research institute in the year of 1950। Next यहाँ पे बात करते हैं सम अदर मेजर्स, जो दूसरे मेजर्स लिए गए, तो उसमें बोला है motor vehicle act. Motor vehicle act 1939 में आया था और इसको जब रिवाइज किया गया था तो it is revised in the year of 1988, ठीक है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे अदर मेजर्स में और कौन सा आता है, नेशनल हाईवे एक्ट आपको देखने को मिलेगा और ये नेशनल हाईवे एक्ट 1956 में आया था, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> नेशनल हाईवे एक्ट के तहत जैसे मोटर व्हीकल एक्ट में जितने भी ट्रैफिक वायलेशन के केसेस थे are all registered under this act. और जब आप नेशनल हाईवे एक्ट की बात करते हो तो नेशनल हाईवे एक्ट बताता है कि भाई किसी भी स्टेट हाईवे को किसी भी नेशनल हाईवे में कन्वर्ट करा जा सकता है किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, और किसी भी नेशनल हाईवे को किसी भी स्टेट हाईवे में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो दोनों वाइस वर्सा है, इसका मतलब जो ज्योमेट्रिकल क्लासिफिकेशन है वो दोनों की सेम रहती है, ठीक है, ये भी बात आपने जानी। और अगर इसके बारे में बात करूं तो इन्होंने बोला कि जब भी नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन की बात होगी, मेंटेनेंस की बात होगी, तो वो सब कुछ किसके पास है, वो नेशनल इंटरेस्ट की बात होगी, मतलब नेशनल गवर्नमेंट जो है वो ध्यान रखेगी इसके कंस्ट्रक्शन का। नेक्स्ट अगर उसके बाद बात करते हैं तो national highway development programme NHDP की अगर हमने बात करी तो एनएचडीपी किस ईयर में आया था, तो 1998 में आपका एनएचडीपी आया, ठीक है। उसमें हमारे दो मेन प्रोजेक्ट आए, वन is golden quadrilateral जिसमें आपने मेट्रो सिटीज को कनेक्ट किया, चार अलग अलग मेट्रो सिटीज को कनेक्ट किया गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के थ्रू। और अगर इसके बारे में बात की गई तो इसकी लेंथ थी 5846 किलोमीटर। इसके बारे में एक और बात पूछी जाती है कि ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, <clears throat> ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है वहां पे हम लोगों से लेन की बात की जाती है कि भाई कौन से नेशनल हाईवे पे बना हुआ है। तो मैंने एक ट्रिक आपको सिखा रखी है पहले ही, और अगर वो ट्रिक आपको याद नहीं है तो यहां से याद कर लो कि यहाँ पे आप देखोगे कि आपके पास दिल्ली है, ठीक है, आपके पास दिल्ली है, आपके पास मुंबई है, आपके पास चेन्नई है, आपके पास कोलकाता है। तो अब अगर आप यहाँ, सॉरी, आपके पास कोलकाता है और आपके पास चेन्नई है, तो आप यहाँ से बात करोगे तो टू फोर एट फाइव ऐसे याद रख सकते हो आप, ठीक है, टू फोर एट फाइव करके आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करते हैं north south east west corridor की बात करते हो तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट रहा है under the national highway development programme, मतलब एनएचडीपी। और अगर यहां से बात करोगे कि what is the length of road that has been developed in the in NHDP, तो आप बोलोगे it is 7300 kilometre. तो इसकी जो लेंथ रही है वो कितनी रही है, 7300 किलोमीटर रही है, ठीक है। एक इसके बारे में एक और इंपॉर्टेंट कंसर्न आता है कि ये कहां से कहां तक जाता है, तो आप बताएंगे कि ये नॉर्थ में श्रीनगर तक जाता है, साउथ में कन्याकुमारी जाता है, ईस्ट में सॉरी वेस्ट में पोरबंदर जहां गांधी जी पैदा हुए थे, और एनआईटी सिलचर तक इसकी रोड जाती है। पूछा जाता है कि ये जंक्शन किस पॉइंट पे आता है, तो आप बोलेंगे कि ये जंक्शन की बात करूं तो ये झांसी पे आपको ये जंक्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो जंक्शन पॉइंट है इनका, ये कहां पे आपको देखने को मिलता है, झांसी में देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात कर रहा हूं national rural road development programme मतलब एनआरआरडीपी की, तो एनआरआरडीपी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो था वो था आपका प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना पीएमजीएसवाई, ठीक है, पीएमजीएसवाई था। तो इन्होंने बोला था कि 2003 तक <clears throat> इन्होंने बोला था कि ऑल those village जिनकी पॉपुलेशन हजार से ज्यादा है उनको आपको रोड से कनेक्ट कर देना है 2003 तक। और उन्होंने बोला था कि 2007 तक जिनकी भी पॉपुलेशन 500 से ज्यादा है उनको कनेक्ट कर लेना है। तो ये एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट रहा है आपका एनआरआरडीपी में, जिसको हमने बोला था प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ठीक है, पीएमजीएसवाई यूनिट, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप बात करोगे रोड लेंथ की बात करोगे as per as per Twenty year plan, third twenty year plan अगर हम रोड लेंथ की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे रोड लेंथ में सबसे पहले हम बात करते हैं टोटल लेंथ ऑफ रोड। अगर आप टोटल लेंथ ऑफ रोड की बात करोगे तो it is 4.74 multiplied by number of towns and villages, ठीक है। तो whatever the total number of towns and total number of villages अगर आपको पता है तो आप दोनों को ऐड कर दीजिए और उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए 4.74 से। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बोला गया है लेंथ ऑफ नेशनल हाईवे, तो it is total area divided by 50। तो यहाँ पे आप एरिया निकाल लीजिए किलोमीटर स्क्वायर में और उसको 50 से डिवाइड कर दीजिए, you will get the length of national highway. Similarly अगर आप लेंथ ऑफ स्टेट हाईवे पता करना चाहते हैं <coughs> तो उन्होंने बोला कि ये जो एरिया है उसको आप 25 से डिवाइड कर दीजिए या फिर या फिर 62.5 multiplied by number of towns, जो भी नंबर ऑफ टाउन्स आए, और यहां से जो भी आपने लेंथ ऑफ नेशनल हाईवे निकाला है उसको माइनस कर दीजिए, और इन दोनों में से ये वैल्यू और ये वैल्यू, इन दोनों में से जो भी आपकी मैक्सिमम वैल्यू है आप उसको कंसिडर करिए, ठीक है। इन दोनों में से जो भी आपकी मैक्सिमम वैल्यू है आप उसको कंसिडर करिए। चलिए आइए नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पे बोला है length of major district road. तो अगर यहाँ पे पूछा गया what is the length of major district road, तो आप बोलेंगे कि जो भी एरिया दे रखा है आपको किलोमीटर स्क्वायर में डिवाइडेड बाय 12.5, या फिर और यहाँ पे बोला 90 multiplied by number of towns. तो इन दोनों में से भी जो भी मैक्सिमम वैल्यू है, जो भी मैक्सिमम वैल्यू है आप उसको कंसिडर करेंगे, ठीक है। इन दोनों में से जो भी मैक्सिमम वैल्यू है आप उसको कंसिडर करेंगे। दूसरी एक और बहुत काम की बात बताता हूं कि <clears throat> जब आप यहाँ पे एरिया की बात कर रहे हैं, जब आप, आप यहाँ पे लेंथ की बात कर रहे हैं, तो देखोगे सारी लेंथ ट्वाइस होते जा रही है कि जो भी लेंथ ऑफ नेशनल हाईवे होगी उसकी डबल लेंथ होगी, क्या लेंथ ऑफ स्टेट हाईवे उसकी डबल लेंथ होगी length of major district road. तो आप देखोगे 12.5, 25 एंड 50, डबल डबल डबल, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे तो मेरे को लगता है कि ये जो पहली बात है, जो इंट्रोडक्शन वाली बात है, वो आपको बिल्कुल समझ में आई होगी। और अगर आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में अपना प्यार बनाए रखिएगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में अपना प्यार बनाए रखिएगा, क्योंकि मेरे को लगता है कि इतना इफेक्टिवली और इतने स्मूथली और इतने फास्ट तरीके से आप ट्रांसपोर्टेशन अभी तक रिवाइज नहीं कर पाए होगे। आपने पढ़ा जरूर होगा बट रिवाइज नहीं कर पाए होगे। तो now it is the time जब हम इसको फुल्ली फुल्ली रिवाइज कर पाए, ठीक है। तो ये हुई बात। <laughs> और अगर आप इस वीडियो को रिकॉर्डेड देख रहे हो तो भी मैं आपको बोल रहा हूं कि अपना कमेंट बॉक्स में अपना प्यार जरूर बताना कि यार कहां तक पहुंचे हो आप अभी और क्या आपके लिए ये बेनिफिशियल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो ये लीजिए नेक्स्ट बात करने वाले। तो देखो जरा यहाँ पे कई बार आपसे पूछा जाता है what are the various stages of engineering survey. तो हमने बोला यहाँ पे स्टेजेस, ये क्वेश्चन आपसे इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी पूछा गया है, एई एग्जाम्स में भी पूछा गया है, जेई एग्जाम्स में भी पूछा गया है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे इंक्लूड किया था। तो हम बोलते हैं map study, reconnaissance survey, preliminary survey and detailed survey. कोई अगर इसको पूछता है याद रखने का तरीका क्या है, तो मैं बोल देता हूं एमआरपी याद रखो।
Map map study, reconnaissance survey, preliminary survey. End में तो आपको पता चल ही जाएगा कि डिटेल्ड सर्वे, ठीक है। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो। सिमिलरली सैचुरेशन सिस्टम की बात की जाती है, सैचुरेशन सिस्टम को ही हम क्या बोलते हैं, मैक्सिमम यूटिलिटी सिस्टम बोलते हैं। और यहाँ पे हम सैचुरेशन फैक्टर निकालते हैं कि यूटिलिटी पर यूनिट लेंथ कितनी आ रही है, और जो भी सैचुरेशन सिस्टम में, जो भी सैचुरेशन फैक्टर में सबसे आगे रहता है उसको हम सबसे पहले बनाते हैं और फिर रोड को ऐसे ही डेवलपमेंट करते हैं, ठीक है सर। मैंने बोला यहाँ पे कई बार आपसे फैक्टर्स की बात की जाती है, तो मैंने आपको बताया है कि इधर you can take 0.25, 0.512, या फिर आप ऐसे भी ले सकते हो कि 1 2 4 ऐसे भी ले सकते हो। तो वॉट जो भी आपका मन हो आप इस तरीके से इसके फैक्टर्स को डिसाइड कर सकते हो, ठीक है सर। तो यहाँ पे खत्म होता है हमारा पहला चैप्टर जिसको हमने बोला है इंट्रोडक्शन वाला पार्ट। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो अब जो हम बात करने वाले हैं वो geometric design of rural highway के बारे में बात करेंगे। आपको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि ज्योमेट्रिक डिजाइन से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं gate exam में, तो मेक श्योर आप इसको बहुत अच्छे से देख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे ज्योमेट्रिक डिजाइन में अगर हम आपसे बात करते हैं तो सबसे पहले आपसे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स के बारे में बात की जाएगी। और अगर हम इस क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स की बात करते हैं तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक्स में आपको बोला जाएगा कि लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन कितना होता है, तो हमने बोला कि लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन की वैल्यू 0.35 से 0.40 लाई करती है। सिमिलरली आपसे लेटरल फ्रिक्शन की बात की जाएगी तो this value lie from 0.15, इसकी वैल्यू कितनी होगी 0.15। फिर आपसे पूछा जाता है स्किड एंड स्लिप के बारे में। ये सारी वही बातें इंक्लूड करी है मैंने इस वीडियो में जहां से क्वेश्चन अभी तक बने हैं। तो आप बहुत आराम आराम से देखोगे कि आपसे बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन यूं यूं खिसक रहे होंगे एग्जाम में, और वही कॉन्फिडेंस देगा आपको। तो मैंने आपसे बोला कि स्किड की बात की जाती है तो स्किड बोलता है कि लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस जब भी बड़ा होगा सरकमफेरेंशियल डिस्टेंस है तो आपको स्किड देखने को मिल रही होगी। सिमिलरली अगर हम स्लिप की बात करते हैं तो आपने बोला जब भी सरकमफेरेंशियल डिस्टेंस आपका बड़ा होगा लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस है, आप उसको क्या बोलेंगे, स्लिप बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमने दिखाया यहाँ पे पेवमेंट अनइवननेस की बात करी तो पेवमेंट अनइवननेस किसके थ्रू मेजर की जाती है, तो आपने बोला बम्प इंटीग्रेटर या बम्प इंडिकेटर। किसने डेवलप किया था, सीआरआरआई ने डेवलप किया था, है ना, सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। कौन से ईयर में फॉर्म हुई थी सीआरआरआई, तो आपने बोला 1950 में फॉर्म हुई थी, ठीक है। अब उन्होंने बोला कि पेवमेंट के अनड्यूलेशन की बात करते हैं, हम लोग क्या बोलते हैं, क्यूमुलेटिव बात करते हैं, क्यूमुलेटिव बात करते हैं, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव पेवमेंट अंडुलेशन की बात करी, और अगर क्यूमुलेटिव वैल्यू 120 सेंटीमीटर पर किलोमीटर आती है तो वो एक गुड पेवमेंट है, ठीक है। <coughs> मैंने बोला उसके बाद अगर हम सेटिस्फैक्टरी पेवमेंट उसको बोल रहे हैं तो ये वैल्यू कितनी होगी, 250 सेंटीमीटर पर किलोमीटर होगी। और अगर हम उसको अनकंफर्टेबल पेवमेंट बोल रहे हैं तो वो वैल्यू कितनी होगी, 320 सेंटीमीटर पर किलोमीटर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है सर। ये भी बात हमारे समझ में आई। मैंने बोला नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कैम्बर के बारे में, तो आपको पता है तीन टाइप के कैम्बर देखने को मिलते हैं, straight camber, parabolic camber and combined straight and parabolic. Mainly हम दो के बारे में बात करेंगे यहाँ पे, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो स्ट्रेट कैम्बर की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो देखो जरा, मैंने यहाँ पे एक स्ट्रेट कैम्बर बनाया। ये एक स्ट्रेट कैम्बर है जिसमें y जो रिप्रेजेंट कर रहा है ये हाइट ऑफ क्राउन को रिप्रेजेंट कर रहा है y, और ये वैल्यू कितनी होती है W by two N के बराबर। तो मैंने बोला W क्या है, ये इसकी टोटल विड्थ की बात कर रहे हैं, और n क्या है, मैंने बोला ये इसके स्लोप की बात करता है। तो y is equal to W by two N के बराबर, ठीक है सर। सिमिलरली अगर पैराबोलिक कैम्बर में हाइट ऑफ कैम्बर की बात करता है या हाइट ऑफ क्राउन की बात करता है, इस टॉप मोस्ट पॉइंट को क्या बोला जाता है, क्राउन बोला जाता है। इस टॉप मोस्ट पॉइंट को क्राउन बोला जाता है। तो अगर आप पैराबोलिक कैम्बर के बारे में बात कर रहे हो तो आपने बोला y is equal to किसके बराबर, two x square divided by N W के बराबर, ठीक है सर। सिमिलरली हम यहाँ पे कैम्बर टेबल देखते हैं, तो ये जो कैम्बर टेबल है ये आपको बताएगी कि कैम्बर, सबसे पहले बात तो ये कि कैम्बर किस किस चीजों पर डिपेंड करता है। तो पहला डिपेंड करता है वो आपके टाइप ऑफ पेवमेंट के ऊपर, दूसरा डिपेंड करता है वो आपके टाइप ऑफ रेनफॉल के ऊपर। तो यहाँ पे रेनफॉल को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, one is heavy rainfall and second is low rainfall या लाइट रेनफॉल, ठीक है। One is heavy rainfall, second is light rainfall, और दूसरा हमने यहाँ बोला पेवमेंट। तो ये दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। अब अगर हम कैम्बर टेबल को देखते हैं तो बहुत ध्यान से देखिएगा ये कैम्बर टेबल आपको कैसे दिख रही है। तो मैंने आपको बोला कि फर्स्ट हम बोलते हैं सीमेंट कॉन्क्रीट पेवमेंट या लाइट बिटुमिनस पेवमेंट, उसके लिए ये जो हैवी वाली वैल्यूज है वो कितनी है, टू परसेंट। फिर लो बिटुमिनस पेवमेंट के लिए two point five percent, water bound macadam के लिए थ्री परसेंट और अर्दन मैकेडम के लिए फोर परसेंट। ये टेबल आपको याद होना बहुत जरूरी है क्योंकि एग्जाम्स में आपको डायरेक्ट पेवमेंट दे देते हैं और बोल देते हैं हैवी रेनफॉल हो रही है, तो आपको पता करना है कि यार यहाँ से कैसे हम कैम्बर की वैल्यू पता कर पाएंगे। तो आपने जैसे ये पता करा तो आपको ये समझ में आएगा कि लो के लिए ऑब्वियसली ये वैल्यूज कम होना चाहिए, तो फर्स्ट वैल्यू आप यहाँ से निकाल लेते हैं वन पॉइंट सेवन परसेंट और बाकी सबको यहाँ पे उतार लेते हैं। तो ये two percent, two point five percent and that is three percent. तो इस तरीके से कैम्बर टेबल को आप याद कर सकते हैं। तो यहां तक हो जाती है आपकी कैम्बर की बात। दूसरी बात करते हैं कि ये जो ज्योमेट्रिक डिजाइन या ज्योमेट्रिक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करिए या geometric design of rural highway, ये किस कोड के अकॉर्डिंग बात होती है, तो आईआरसी 73 1998 के अकॉर्डिंग बात होती है, ठीक है सर। <coughs> मिनिमम कैम्बर की बात कर रहे हैं अगर, तो minimum camber to be is equal to three percent. Minimum camber जो आपको प्रोवाइड करना है वो थ्री परसेंट प्रोवाइड करना है, लेकिन ये किसके लिए है, ये शोल्डर के लिए है भाई, ये शोल्डर के लिए है। तो मिनिमम कैम्बर किसके लिए है, minimum camber for the shoulder, minimum slope for the shoulder is three percent. Next अगर मैं रूलिंग ग्रेडियंट और कैम्बर को कनेक्ट करता हूं तो rolling gradient is twice of camber. अब आपके दिमाग में रूलिंग ग्रेडियंट के बारे में क्वेश्चन आएंगे, जिसको कि हम आगे देखेंगे कि रूलिंग ग्रेडियंट क्या होता है। तो मैंने बोला नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं width of pavement on carriage way, ये भी आपको याद करना जरूरी है, इसीलिए ये इस वीडियो में है, वरना ये इस वीडियो में नहीं होता। जो भी बात जरूरी है वो मैंने सारी आपके बोर्ड पे लिख रखी है। तो अगर आप यहां से बात करोगे कि width of pavement on carriage way, तो ये जो वैल्यू है सिंगल लेन के लिए वैल्यू हो जाएगी थ्री पॉइंट Metre, two lane with without curve के लिए वैल्यू हो जाएगी seven metre, two lane with curve के लिए ये वैल्यू हो जाएगी 7.5 मीटर और इंटरमीडिएट लेन के लिए वैल्यू हो जाएगी 5.5 मीटर और मल्टी लेन मल्टी लेन के लिए 3.5 मीटर पर लेन, ठीक है, 3.5 मीटर पर लेन। एक और बात बताता हूं, जब आप इस वीडियो को देख रहे होगे तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो शुरू तो करेंगे मेरे साथ फुल एनर्जी में, पर इस वीडियो को एंड तक नहीं देख पाएंगे। और प्रॉब्लम वहीं से हो रहा है। आप अपने आप को एनालाइज करोगे, जब आपने gate के लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट किया था तो शुरू में आपने बहुत क्लासेस अटेंड करी होगी, बहुत वीडियोस को देखा होगा, सब कुछ किया होगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि अब जो इस वीडियो को एंड तक देखेगा वही गेम है, ठीक है, वही हीरो है। क्यों? क्योंकि यार एंड तक कौन ही सर्वाइव कर पाता है। और इस वीडियो को मैं रिकॉर्डेड देने का यही रीजन है। देखो मैं तीन घंटा यहाँ पे भी बोल रहा हूँ, आपके सामने भी बोल लूंगा, लेकिन मैं आपके समय को बर्बाद नहीं करना चाहता हूं। जब भी हम लाइव पढ़ाते हैं तो आप लोगों के कमेंट्स आ रहे होंगे, वो कमेंट्स पढ़ रहा हूं, मैं आपके चैट बॉक्स में आपके साथ अवेलेबल रहूंगा आपके हर बात का आंसर करने के लिए, लेकिन मैं लाइव नहीं रहूंगा ताकि आप डिस्ट्रैक्ट ना हो। बस टू द पॉइंट पढ़ो और एग्जाम के हिसाब से बनाया गया ये मेरी साइड से आप लोगों को गिफ्ट समझो, ये मेरी साइड से आप लोगों को गिफ्ट समझो कि यार मैंने आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करके ये चीज़ को बनाया है। तो एंड तक देखते रहो वीडियो को, ठीक है। तो हमने क्या बोला, सिंगल लेन के लिए 3.75 metre, two lane without curve it is 7 metre, two lane with curve it is 7.5 metre, intermediate lane के लिए 5.5 मीटर और मल्टी लेन के लिए इट इज 3.5 मीटर, ठीक है। तो ये हुई कुछ बेसिक बातें ज्योमेट्रिकल डिजाइन के बारे में। थोड़ी सी और बातों को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, अब हमने नेक्स्ट बोला कर्ब क्या होता है, क्योंकि हमने देखा यार पेवमेंट में कर्ब की बात कर रहे हैं, तो हमने बोला कर्ब क्या होता है। तो कर्ब के बारे में कोई भी बात करेगा तो आप बोलते हो कि इट इज अ सेपरेटर। ये क्या होता है? ये एक सेपरेटर होता है। It is a separator between carriage way and footpath. किस किस के बीच में? तो ये एक सेपरेटर होता है कैरिएज वे और फुटपाथ के बीच में। अब जो भी कर्ब है उसको हम तीन पोर्शन में देखते हैं, तीन तरीके से, low and moderate type curve, semi barrier type curve और बैरियर टाइप कर्व। तीन तरीके के कर्व देखे आपने, low and moderate curve, semi barrier type curve and barrier type curve. जब हम यहाँ पे बोल रहे हैं कि एक लो और मॉडरेट कर्व है तो इसकी हाइट जो आपको देखने को मिली है वो कितनी देखने को मिली है? तो इसकी हाइट आपको 10 सेंटीमीटर देखने को मिली है, 10 सेंटीमीटर। मैंने बोला next semi barrier type curve की बात कर रहा हूं, तो इसकी जो हाइट आपको देखने को मिलेगी वो कितनी देखने को मिलेगी? 15 सेंटीमीटर देखने को मिलेगी। और ये जो स्लोप आपको दिख रहा है यहाँ पे वो वन रेशियो वन का स्लोप आपको देखने को मिलेगा। सिमिलरली बैरियर टाइप कर्व की बात करूंगा तो आपको बैरियर टाइप कर्व की हाइट जो देखने को मिलेगी वो 20 सेंटीमीटर देखने को मिलेगी और स्लोप आपको वन रेशियो फोर देखने को मिलेगा, वन रेशियो फोर देखने को मिलेगा। दूसरी बात यह कि ये लो और मॉडरेट कर्व कहाँ कर्व कहाँ यूज किया जाता है, तो मैंने बोला ये जो लो और मॉडरेट कर्व है ये यूज किया जाता है जब आपका पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक कम हो, ताकि गाड़ियां चढ़ पाए, जानबूझ के चढ़ पाए फुटपाथ पर।
है ना, इसीलिए यहाँ पे लो और मॉडरेट टाइप कर्व यूज किया था। Similarly semi barrier type curve को हमने इसलिए यूज किया यहाँ पे 15 सेंटीमीटर और बैरियर टाइप कर्व को 20 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका पेडेस्ट्रियन ट्रैफिक ज्यादा होगा, इसलिए बोला कि गाड़ी मत चढ़ा देना फुटपाथ के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे हम लोग sight distance consideration, second portion में आ रहे हैं हम लोग। Second portion of geometric design that is sight, sight distance consideration. Sight distance consideration को तीन पार्ट में ब्रेक किया गया है। One is stopping sight distance, second is overtaking sight distance, third is intermediate sight distance. तो एसएसडी से स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता है कि stopping sight distance is, is the combination of lag distance plus braking distance, ठीक है। तो ये लैग डिस्टेंस और ब्रेकिंग डिस्टेंस का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। It is the combination of lag distance plus braking distance. मैंने बोला अगर कोई फॉर्मूले की बात करता है तो मैंने यहाँ पे जानबूझ के बड़ा फॉर्मूला लिख रखा है क्योंकि इसी को आपको एग्जाम में याद रखना है। तो हमने बोला अगर यहाँ से बहुत ध्यान से देखोगे तो ये जो वैल्यू है 0.278 multiplied by capital V into T plus capital V square by 254 into F के बराबर। मैंने बोला यहाँ पे जो वी है इसकी जो यूनिट है वो आप याद रखेंगे किलोमीटर पर आवर में है। यही छोटी छोटी मिस्टेक करोगे आप एग्जाम में और वही मिस्टेक्स को मैं आपको यहाँ पे सही करवा रहा हूँ। मैंने बोला ये जो टी है यहाँ पे ये रिएक्शन टाइम ऑफ ड्राइवर है। मैंने बोला ये रिएक्शन टाइम है जिसकी वैल्यू कितनी है 2 second, sorry reaction time of driver है जिसकी वैल्यू आप यहाँ पे कितनी कंसिडर करेंगे for the case of stopping sight distance, this value would be equal to 2.5 seconds, 2.5 seconds. मैंने बोला यहाँ पर भी ये कैपिटल वी है तो ये जो यूनिट है वो किलोमीटर पर आवर में देखने को मिलेगी। मैंने बोला एफ यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, तो आपने बोला एफ यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा और ये लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन की वैल्यू 0.35 से 0.4 के बीच में लाई करती है। और आपको पता है कि एफ और बी दोनों बेस्ट फ्रेंड है, तो बी यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट करता है, ये आपके ब्रेकिंग एफिशिएंसी, ये ब्रेकिंग एफिशिएंसी को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, ये ब्रेकिंग एफिशिएंसी को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है सर। अगर आपको ये बात समझ में आ गई, अगर आप इस फॉर्मूले को रट पा रहे हो कि 0.278 VT plus capital V square by 254 into F के बराबर, तो आप देखोगे कि for a single lane two way traffic अगर मैं बात करता हूं, सबसे ज्यादा जरूरी बात लैंग्वेज के फॉर्मेट में भी पूछा जा सकता है और वर्ड्स में भी पूछा जा सकता है। तो for a single lane two way traffic ये जो वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, ट्वाइस ऑफ एसएसडी के बराबर होती है। लेकिन single lane one way traffic के लिए ये value one time of SSD होता है, और अगर मैं two lane two way traffic की बात करूंगा तो भी ये वन टाइम्स ऑफ एसएसडी होता है। लेकिन अगर मैं single lane two way traffic when the vehicle is moving with the same speed, जब आपका व्हीकल सेम स्पीड से मूव कर रहा होगा तो ये वैल्यू जो होगी ये ट्वाइस ऑफ एसएसडी के बराबर होगी, ठीक है सर। मैंने बोला नेक्स्ट <coughs> अगर ग्रेडियंट दे दिया जाता है कभी भी एसएसडी के लिए तो फिर आप ये वैल्यूज को ये, ये फॉर्मूले को कैसे देखोगे, तो this value would be equal to 0.278 capital V into T plus capital V square divided by 254 F plus minus G percent, ठीक है। तो यहाँ पे बोला है प्लस माइनस जी परसेंट। अब यहाँ पे प्लस किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, मैंने बोला ये तो वही सब सेम है, ये कैपिटल वी के एम पी एच में दे रखा होगा, टी का वैल्यू 2.5 होगा, कैपिटल वी जो वापस से केएमपीएच में दे रखा होगा। मैंने बोला ये एफ जो है लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन ही होगा 0.35 से 0.4। मैंने बोला ये जी परसेंट जो है यही आपका स्लोप है या ग्रेडियंट है जो आपको दे रखा है। दूसरी बात ये कि यहाँ पे प्लस किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, आपने बोला प्लस अप ग्रेडियंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और मैंने बोला यहाँ पे माइनस किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, तो माइनस यहाँ पे डाउन ग्रेडियंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। माइनस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डाउन ग्रेडियंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है सर, ठीक है, यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई। अब अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो भी हम बहुत इजीली बना लेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस, जिसको हम ओएसडी के नाम से भी जानते हैं। For a two lane undivided road अगर आपसे बात करेंगे, टू लेन अनडिवाइडेड रोड, याद रखना डिवाइडर नहीं है बीच में, तो उसके लिए ओएसडी की वैल्यू होगी D one plus D two plus D three. Now the question arises, D one क्या है, डी टू क्या है, डी थ्री क्या है। तो मैंने बोला यहां से अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो आपको ये बात समझ में आएगी कि D one is equal to V B into T. यहाँ पे T reaction time of driver है, जिसको हम ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस के लिए टू सेकंड ले रहे थे, और जब हम एसएसडी की बात करते तो वही वैल्यू को 2.5 सेकंड लेते। तो ये एक बड़ी मिस्टेक थी जो हमने यहाँ पे अवॉइड करना है। नेक्स्ट अगर मैं वीबी की बात कर रहा हूँ तो वीबी इसको क्या बोल रहा है, velocity of slow moving vehicle. ये किसकी बात कर रहा है, स्पीड ऑफ या velocity of slow moving vehicle, slow moving vehicle के लिए बात कर रहे हैं, स्लो मूविंग व्हीकल के लिए बात कर रहे हैं। ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आई। तो ये हो गया वीबी इंटू टी के बराबर। ठीक है, अब इसको चाहो, अभी यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो वीबी है इसकी यूनिट किस में दे रखी है, मैंने बोला इसकी यूनिट मीटर पर सेकंड में दे रखी है। अगर मैं वीबी की बात कर रहा हूँ तो इसकी यूनिट किस में दे रखी है, मीटर पर सेकंड में दे रखी है। सिमिलरली अगर मैं आपसे डी टू की बात करता हूँ तो D two is equal to V B into capital T के बराबर, जहां पे वीबी वापस से वही है velocity of slow moving vehicle, और किसमें दी है यूनिट अगर कोई भी पूछेगा तो मीटर पर सेकंड में ही दे रखी है। मैंने बोला कैपिटल टी आपको निकालना पड़ेगा, तो capital T is equal to under root of four into S by A के बराबर, जहां पे एस किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, यहां पे एस रिप्रेजेंट करता है safe distance maintained before and after overtaking. जहां पे एस किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, safe distance maintained before and after overtaking. अब बिफोर ओवरटेकिंग क्या है, आफ्टर ओवरटेकिंग क्या है, ये आपको पता करना पड़ेगा। ठीक है सर, है ना। तो एस की वैल्यू, एक और बात को बहुत अच्छे से समझना, ठीक है, एक और बात को बहुत अच्छे से समझना कि ये जो एस की वैल्यू है, ये जो एस की वैल्यू है ये डिफरेंट भी हो सकती है before overtaking and after overtaking, different भी हो सकती है और सेम भी हो सकती है। तो अगर ऐसी बात है तो S is equal to S one plus S two भी बोल सकते हो आप टोटल। तो ये कैपिटल टी की वैल्यू फिर चेंज हो जाएगी, capital T is equal to under root of twice of S one plus S two हो जाएगा, ठीक है, डिवाइडेड बाय ए के बराबर। ए यहाँ पे एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा व्हीकल के, ठीक है सर। और मैंने बोला एस अगर नहीं दिया है तो फिर आप कैसे निकालोगे, तो S is equal to zero point two capital V B plus L के बराबर। यहाँ पे कैपिटल वी बी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने बोला यहाँ पे एल रिप्रेजेंट कर रहा है लेंथ ऑफ व्हील बेस को, एल रिप्रेजेंट कर रहा है लेंथ ऑफ व्हील बेस को, जिसकी वैल्यू सिक्स मीटर कंसिडर करते हैं हम जनरली। और यहाँ पे वीबी रिप्रेजेंट कर रहा है velocity of slow moving vehicle, that is in KMPH. यहाँ पे किसमें रिप्रेजेंट कर रहा है, केएमपीएच में। हर यूनिट को मैं आपको एक्सप्रेस कर रहा हूँ कि unit plays a very big role in GATE examination, because GATE examination is all about language and यूनिट। ठीक है, तो इस बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे। ठीक है, <coughs> अगर यहाँ तक साथ में हो तो मैंने बोला देखो जरा यहाँ पे, अगर किसी दिन ऐसा हो सकता है कि वीबी नहीं दिया हो, और अगर वीबी नहीं दिया हो, अच्छा मैंने D3 नहीं लिखा है यहाँ पे, D3 मैं और लिख देता हूँ। तो अगर किसी दिन देखो जरा ध्यान से कि अगर किसी दिन ऐसा हो गया कि D3 की वैल्यू पहले पता कर लेते, तो मैंने बोला D3 आप कैसे निकालोगे, तो D3 is जो भी डिजाइन वेलोसिटी है जिससे आपका व्हीकल मूव कर रहा था multiplied by capital T, design speed multiplied by capital T. अभी जो यहाँ पे मैंने वी लिया है वो है तो डिजाइन स्पीड, लेकिन उसकी यूनिट की अगर मैं बात करूंगा तो मैंने इसको अभी मीटर पर सेकेंड में दिखा है आपको, इसको मैंने मीटर पर सेकेंड में लिखा हुआ है। अगर आप चाहते हो इन सबको केएमपीएच में कन्वर्ट करना तो कुछ मत करना, केवल 0.278 से मल्टीप्लाई कर देना सबको। ठीक है, 0.278 से मल्टीप्लाई कर देना सबको, सबका आंसर केएमपीएच में आ जाएगा। मैंने बोला अब ये एक अच्छा बड़ा सा केस है जब वीबी गिवन नहीं है, velocity of slow moving vehicle नहीं दे रखा है, केवल आपको डिजाइन स्पीड दे रखी है, और मैंने बोला वो भी आपको किसमें दे रखी है, केएमपीएच में। तो जो भी आपको डिजाइन स्पीड दे रहेगी उसमें से 16 अगर माइनस कर दोगे 16, तो आपके पास वीबी आ जाएगा केएमपीएच में। ठीक है, आपके पास velocity of slow moving vehicle आ जाएगी केएमपीएच में, तो इसको भी याद रखेंगे। एल्स अगर मीटर पर सेकंड में खेलना चाहते हो तो यहाँ पे देखो मीटर पर सेकंड में वी दिया रहेगा डिजाइन स्पीड, उसमें से 4.5 माइनस कर देना तो वीबी आ जाएगा आपका मीटर पर सेकंड में। ठीक है सर, अगर ओएसडी के बारे में बात करें तो यहाँ पे बोला जाता है ओवरटेकिंग जोन की बात की जाती है। तो ये जो जोन दिख रहा है आपको ये है ओवरटेकिंग जोन, और जिसकी जनरल वैल्यू कहाँ से कहाँ लाई करती है, तो आपने बोला इसकी general value thrice of OSD से लेके 5 OSD, 3 OSD से 5 OSD के बीच में लाई करती है। ठीक है, ये है। और बोला यहाँ पे कि डिजायरेबल लेंथ है 5 OSD, minimum length of OSD, minimum length of overtaking zone is 3 OSD, तो 3 OSD से 5 OSD के बीच में ये वेरी करता है। ठीक है, तो देखो minimum is 3 OSD, desirable length is 5 OSD जो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आईएसडी के बारे में, तो आईएसडी के बारे में एक बात यहाँ पे नहीं लिखी हुई है, वो ये है कि ISD is equal to twice of SSD के बराबर। तो आईएसडी कितना होता है, ट्वाइस ऑफ एसएसडी के बराबर होता है। तो अगर कोई इसको अरेंज करने को बोलता है तो OSD is greater than ISD is greater than SSD, इस बात को याद रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट हमसे बात करी गई क्रॉस स्लोप के लिए, तो क्रॉस स्लोप के लिए बोला गया अगर प्लेन टेरेन की बात करोगे तो cross slope is 0 to 10%, अगर रोलिंग टेरेन के लिए बात करोगे तो it is 10 to 25%, mountainous terrain के लिए बात करोगे तो 25 से 60%, और स्टीप टेरेन के लिए बात करोगे तो it is greater than 60%। ऐसा का ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है तो आंसर कर देंगे। ठीक है, ऐसा का ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है तो आप भी आंसर कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट आप जो बात करने वाले हैं वो सुपर एलिवेशन के बारे में बात करने वाले हैं। सुपर एलिवेशन पर बहुत ज्यादा क्वेश्चन फ्रेम होते हैं जब आप बात करते हो ज्योमेट्रिक डिजाइन से। तो सुपर एलिवेशन को एक एक करके देखते जाएंगे, क्या क्या पैरामीटर्स है, क्या वैल्यूज है, क्या यूनिट्स होना चाहिए, और हर एक बात को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। ठीक है, तो आपने देखा अगर हम सुपर एलिवेशन के बारे में बात करें तो नॉर्मल सुपर एलिवेशन का फॉर्मूला बोलता है it is E plus F is equal to capital V square by one twenty seven into R के बराबर, जहां पे ई रिप्रेजेंट कर रहा है सुपर एलिवेशन को, मैंने बोला ये जो एफ देख रहे हो आप, इस बार ये लेटरल फ्रिक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। मैंने बोला ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लेटरल फ्रिक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। मैंने बोला यहाँ पे जो कैपिटल वी स्क्वायर दिख रहा है, तो इसकी वी की यूनिट अगर कोई भी पूछेगा तो आप बताइएगा कि ये वी की यूनिट के एम पी एच में है, और आर रेडियस की बात करूंगा तो ये मीटर्स में है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया कि formula is E plus F is equal to capital V square by one twenty seven into R के बराबर। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन के बारे में बात करते हैं, तो what is this equilibrium super elevation? तो आपने देखा कि E is equal to capital V square by one twenty seven R. यहाँ पे value of the friction is considered as zero, तो आपने फ्रिक्शन की वैल्यू को जीरो कंसिडर किया। कैपिटल वी हम जो बात कर रहे हैं वो आपने के एम पी एच में देखा, रेडियस की जो बात कर रहे हैं आपने उसको मीटर्स में देखा। ठीक है, अगर कोई भी आपसे इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन, आज के बाद जब भी आप सुनोगे इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन तो आप समझ जाना कि reaction at tyre A is equal to reaction at tyre B. तो टायर ए पे जो रिएक्शन है वो बराबर है किसके, टायर बी के रिएक्शन के। सिमिलरली और बोला मैंने आपको यहाँ पे कि फ्रिक्शन की वैल्यू आप कितनी कंसिडर करोगे, फ्रिक्शन की वैल्यू आप जीरो कंसिडर करोगे। ठीक है, मैंने बोला नेक्स्ट हम बात करते हैं डिजाइन सुपर एलिवेशन के बारे में। तो डिजाइन सुपर एलिवेशन जब भी आप वर्ड सुनोगे या आप सुनोगे मिक्स्ड, मिक्स्ड ट्रैफिक की बात हो रही होगी, तो मिक्स्ड ट्रैफिक का मतलब क्या है कि स्लो मूविंग व्हीकल भी होंगे और फास्ट मूविंग व्हीकल भी होंगे। तो मिक्स्ड ट्रैफिक के केस में E is equal to capital V square divided by two twenty five into R के बराबर, याद रखेंगे इस बात को। ठीक है सर, तो यहां तक की तो बात हमको समझ में आई, यहां तक की तो बात हमको समझ, समझ में आई। चलिए आइए नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पे। तो मैंने बोला नेक्स्ट अगर हम बात कर रहे हैं कि radius beyond which no super elevation required, ऐसी रेडियस के बारे में बात करिए जिसके लिए कोई भी सुपर एलिवेशन की जरूरत नहीं है, तो आपने बोला उसके लिए हमारा जो फॉर्मूला हो जाएगा R is equal to capital V square by two twenty five into camber. तो अगर कोई भी आपसे पूछता है कि मिनिमम सुपर एलिवेशन किसके बराबर होता है, तो ई मिनिमम की वैल्यू जो होती है वो कैम्बर के बराबर होती है। ठीक है, वहां पे कुछ मिस हो गया क्या अपने से, सेकंड लास्ट पेज में, लास्ट पेज में अपने से कुछ मिस हुआ है क्या? हाँ, एक चीज मिस हुई है, देखो जरा यहाँ पे, वही मैं सोच रहा था कि कुछ मिस हो गया। तो मैंने आपसे बोला कि अगर आपसे मैक्सिमम सुपर एलिवेशन के बारे में कोई भी बात करेगा तो maximum super elevation is equal to E max किसके बराबर है, 0.07 के बराबर है। ये कब है, प्लेन एंड रोलिंग टेरेन की बात की जाएगी। यहाँ पे E max is equal to ten percent के बराबर है। जब माउंटेनियस टेरेन की बात की जाएगी नॉट कवर्ड विथ स्नो, यहाँ पे mountainous terrain covered with snow को भी काउंट कर लेंगे तो E max is equal to seven percent, यहाँ पे E max is equal to ten percent और अर्बन रोड के लिए या अर्बन एरिया के लिए E max is equal to four percent. ठीक है, इसको याद रखेंगे। ठीक है सर, चलिए आइए थोड़ी सी और बात करते हैं। तो यहाँ पे radius beyond which no super elevation required R is equal to capital V square divided by two twenty five into camber के बराबर। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे तो <coughs> एक्स्ट्रा वाइडनिंग के बारे में बात की गई है। एक्स्ट्रा वाइडनिंग को हम बोलते हैं कि एक्स्ट्रा वाइडनिंग कॉम्बिनेशन होता है दो का, किस किस का? तो बोला मैकेनिकल वाइडनिंग का और साइकोलॉजिकल वाइडनिंग का, मैकेनिकल वाइडनिंग का और साइकोलॉजिकल वाइडनिंग का। मैंने बोला जब हम मैकेनिकल वाइडनिंग की बात कर रहे हैं तो मैकेनिकल वाइडनिंग होता है, मैकेनिकल वाइडनिंग की बात कर रहे हैं तो मैकेनिकल वाइडनिंग होता है N L square by two R, जहां पे एन का मतलब है नंबर ऑफ लेन्स, एल का मतलब है लेंथ ऑफ व्हील बेस जिसको हम सिक्स मीटर कंसिडर करते हैं, आर आपको पता है कि रेडियस है। सिमिलरली जब हम यहाँ पे साइकोलॉजिकल वाइडनिंग की बात कर रहे हैं तो साइकोलॉजिकल वाइडनिंग होती है capital V by nine point five root R, जहां पे कैपिटल वी के एम पी एच में है और रेडियस किस में है, मीटर्स में है। ठीक है, रेडियस किस में है, मीटर्स में। साथ में ये बताया गया कि एक्स्ट्रा वाइडनिंग को कैसे प्रोवाइड किया जाता है। तो एक्स्ट्रा वाइडनिंग को प्रोवाइड करने के लिए आपको बोला गया कि अगर आपका radius of curvature greater than 300 metre है then you don't need to provide the extra widening, आपको एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर बोला है कि ये जो रेडियस है वो 500 से 50 से 300 के बीच में है तो आपको दोनों साइड आधा आधा प्रोवाइड करना है एक्स्ट्रा वाइडनिंग, और अगर ये वैल्यू 50 से भी कम है तो पूरी एक्स्ट्रा वाइडनिंग आप कहाँ प्रोवाइड कर देंगे, इनर साइड में प्रोवाइड कर, पूरी एक्स्ट्रा वाइडनिंग आप इनर साइड में प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है सर। नेक्स्ट जब हम बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व के बारे में बात कर रहे हैं। मैंने बोला लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व जब भी हम पता करेंगे तो there are three formulas जिससे हम लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व पता करेंगे। ठीक है, लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व भी बहुत अच्छा रोल प्ले करता है, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा जो स्टूडेंट के साथ प्रॉब्लम होती है तो वो ये है कि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि what is the minimum length of transition curve, और minimum length of transition curve is the result of maximum out of this three equation. इन तीनों में से जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगी वो minimum length of transition curve होगा। इन तीनों में से जो भी मैक्सिमम मैक्सिमम वैल्यू होगी वो minimum length of transition curve होगी। तो मेक श्योर आप बहुत ध्यान से देख रहे हो कि आपसे क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो on the basis of rate of change of centrifugal acceleration, अगर हम rate of change of centrifugal acceleration के हिसाब से निकालते हैं तो length of transition curve L S is equal to V cube by C R के बराबर। यहाँ पे बोला जो वेलोसिटी है वो किसमें मीटर पर सेकंड में, आर मीटर्स में है, सी यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है, जिसका यूनिट हमने बोला कि मीटर पर सेकंड क्यूब के बराबर। जर्क का जो यूनिट है that is metre per second cube के बराबर। नेक्स्ट हमने बोला on the basis of introduction of super elevation and extra widening, उसके हिसाब से अगर हम लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व निकालते हैं तो दो तरीके से लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व निकलता है। One is when pavement is rotated about centre, second is when pavement is rotated about inner edge. जब पेवमेंट को सेंटर के अबाउट रोटेट कर रहे, जब पेवमेंट को इनर एज के अबाउट रोटेट कर रहे। तो मैंने बोला यहां से अगर मैं बात करता हूं तो L S is equal to E N W plus W E by two के बराबर जब सेंटर के अबाउट रोटेट किया। मैंने बोला जहां पे एन की value plain and rolling terrain के लिए 150 और एन की वैल्यू 60 फॉर हिली टेरेन हम लोग कंसिडर कर लेते हैं, है ना, कैपिटल एन की वैल्यू। ई यहाँ पे सुपर एलिवेशन है, डब्ल्यू ई यहाँ पे एक्स्ट्रा वाइडनिंग है, डब्ल्यू ई यहाँ पे क्या है, एक्स्ट्रा वाइडनिंग है, ठीक है sir, W E is the extra widening. Similarly rotation about the inner edge अगर मैं बात करूंगा तो L S is equal to E N W plus W E, क्योंकि इनर एज के अबाउट रोटेट किया और इनर एज के अबाउट और इसके अबाउट में केवल वन बाई टू का डिफरेंस है। ये जो होती है रोटेटेड, ये जो लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व है जस्ट हाफ होती है कंपैरेटिव टू इनर एज। तो क्वेश्चन में आपको मेंशन करके देगा कि पेवमेंट को किस पॉइंट के अबाउट रोटेट किया है, ठीक है, किस पॉइंट के अबाउट रोटेट किया है, ठीक है। यहां तक अगर बात समझ में आई, ये दो फॉर्मूले हुए, one is on the basis of rate of change of centrifugal acceleration, second is about the rotation about the centre. Third देखिए जरा यहाँ पे इंपेरिकल फॉर्मूला। इंपेरिकल फॉर्मूला के बारे में बात करी तो यहां से अगर हम लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व निकाल रहे हैं तो it is 2.7 V square by R. मैंने बोला ये जो वी है यहाँ पे, ये वी के एम पी एच में है। बहुत ध्यान से देखना, यही छोटी छोटी बातें हैं जो वहां पे मिस्टेक करोगे एग्जाम्स में, यही वो छोटी छोटी बातें जो मिस्टेक होगी एग्जाम्स में, तो इन बातों को आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा। So this value 2.7 capital V square by R, यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो किसमें है, के एम पी एच में, और मैंने बोला रेडियस की, रेडियस की यूनिट जो है वो मीटर्स में है। लेकिन अगर उसी की जगह हिली टेरेन की बात कर रहे होगे तो यहाँ पे length of transition curve is V square by R, और यहाँ पर भी जो कैपिटल वी है वो किसमें है, के एम पी एच में, ठीक है सर, वो भी किसमें, के एम पी एच में। तो मैंने आपको तीन फॉर्मूले बताए लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व के, इन तीनों में से जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगी वो minimum length of transition curve होगी। इन तीनों में से जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगी वो minimum length of transition curve होगी, ठीक है, ठीक सर, परफेक्ट। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं शिफ्ट ऑफ कर्व के बारे में बात कर रहे हैं। तो शिफ्ट ऑफ कर्व को अभी सर्वेइंग में हमने डेप्थ में पढ़ा है, लेकिन अगर आपसे डायरेक्टली पूछ ही लेगा कि बताइए what is, what would be the shift of curve, तो आप बता देना उसको कि it is L S square by twenty four R. L S यहाँ पे लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व है, आर यहाँ पे रेडियस है जो कि मीटर्स में है। कर्व रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो जब भी आपकी गाड़ी किसी भी हॉरिजॉन्टल कर्व पे आगे चढ़ रही होगी तो हम बोलते हैं कि curve resistance is T minus, जो भी ट्रैक्टिव फोर्स है T minus T cos theta के बराबर, और थीटा की वैल्यू आपको पता है कि जीरो से वन के बीच में लाई करती है, तो अगर जीरो वैल्यू होगी तो आपको कैपिटल टी दिखेगा, तो रेजिस्टेंस इसका मतलब है परपेंडिकुलर ही जा रहे हैं दोनों एक दूसरे के, तो यहां से कर्व रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है T minus T cos theta के बराबर, ठीक है। तो यहां पे हमारा खत्म होता है क्या, यहां पे हमारा खत्म होता है ज्योमेट्रिक डिजाइन, यहाँ पे हमारा खत्म होता है ज्योमेट्रिक डिजाइन। देख लेते हैं एक बार कुछ और भी बचा है क्या, तो मेरे को लगता है कि यहाँ पे खत्म हो जाना चाहिए हमारा ज्योमेट्रिक डिजाइन। हाँ, अरे अरे सॉरी सॉरी सॉरी, मैं तो भूल ही गया था कि vertical curve, horizontal alignment, oh sorry vertical alignment की तो बात ही नहीं करी हमने। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेटबैक डिस्टेंस। तो सेटबैक डिस्टेंस के लिए हमने क्या बोला था कि यार जब भी हमारा कि कोई भी जो यहाँ पे अगर हम बना रहे हैं तो ये कितनी दूरी पे होना चाहिए इसकी सेंटर लाइन से, उसी को हम सेटबैक डिस्टेंस बोल रहे हैं, ताकि एक्सीडेंट्स को अवॉइड किया जा सके, उसी को हम सेटबैक डिस्टेंस बोल रहे हैं। तो सेटबैक डिस्टेंस को दो तरीके से देखा जाता है। केस नंबर वन, जब लेंथ ऑफ कर्व क्या हो, बड़ी हो एसएसडी से।
तो मैंने बोला पहला हम जो बोल रहे हैं कि आपका जो लेंथ ऑफ कर्व है वो बड़ा है एसएसडी से, और हम सिंगल लेन के लिए बात कर रहे हैं। तो अगर हम सिंगल लेन के लिए बात कर रहे हो, जब आपका लेंथ ऑफ कर्व बड़ा है एसएसडी से, तो setback distance m is equal to R minus R cos alpha by two के बराबर, और जिसमें हमने बताया कि alpha by two is equal to one eighty into S upon में टू पाई आर के बराबर। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। अगर ये बात क्लियर है तो अगर यही सेम बात को आप टू लेन के लिए बात करते हो तो टू लेन के लिए इस बात को अगर मैं बताता हूं तो केस नंबर वन बोलता है from centre line of road से हम बात कर रहे हैं। तो from centre line of road से अगर बात कर रहे हो तो केस नंबर वन में आप बोलोगे m is equal to किसके बराबर, R minus R minus D cos alpha by two के बराबर, R minus R minus D cos alpha by two के बराबर। ठीक है, from centre line of road आपने बात करी। अगर आप इसकी को centre line of inner lane बोलते हो तो ये वैल्यू हो जाएगी R minus D minus R minus D cos alpha by two के बराबर। आप में से कुछ लोगों का क्वेश्चन होगा कि डी क्या है यहाँ पे, तो मैं आपको बताता हूँ। आप बोलते हो कि four D is equal to W के बराबर, तो D is equal to W by four बोला जाता है। ये है जनरल वैल्यू, और डब्ल्यू इसको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, विड्थ ऑफ पेवमेंट रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है सर, तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। लेकिन जैसे कि सिंगल लेन के लिए तो आपको ये याद रखना पड़ेगी, लेकिन अगर आप एक स्टैंडर्ड फॉर्म चाहते हो जिसमें आप from centre line of inner lane और कितने भी नंबर ऑफ लेन्स के लिए बात कर लो, सिक्स लेन सेवन लेन, कितने भी नंबर ऑफ लेन्स के लिए बात कर लो, तो मैंने यहाँ पे एक जनरल फॉर्मूला दे रखा है, m is equal to R minus N minus one into D minus R minus one into N minus one into D into cos alpha by two. और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एन यहाँ पे नंबर ऑफ लेन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अगर आप टू लेन के लिए बात करोगे तो यहाँ पे टू की वैल्यू डालोगे तो ये इसके जैसा हो जाएगा। ठीक है, तो ये जनरल फॉर्मूला है जिसको आप याद रखोगे अगर आप चाहते हो कि एग्जाम में जल्दी से क्वेश्चन बना पाए। ठीक है, <coughs> ठीक है, चलिए आइए थोड़ी सी और बात करते हैं। तो मैंने बोला नेक्स्ट यहाँ पे देख रहे हो आप कि हम बात कर रहे हैं अब किसके लिए, सेकंड केस के लिए बात कर रहे हैं, जब लेंथ ऑफ कर्व क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा एसएसडी से। जब आपका लेंथ ऑफ कर्व छोटा हो जाएगा एसएसडी से, तो उस केस में आपका जो सेटबैक डिस्टेंस एम है that is equal to R minus R minus cos alpha by two, R minus R cos alpha by two plus S minus L C by two into sine alpha by two. कोई भी ऐसा टर्म है जो आपको नहीं समझ में आ रहा है, आर यहाँ पे रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, एस यहाँ पे साइट डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, एल सी यहाँ पे लेंथ ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, एल सी यहाँ पे लेंथ ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, बाकी एंगल आप अल्फा निकाल सकते हो। तो ये बात हुई। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, वर्टिकल कर्व्स के बारे में बात कर रहे हैं। अगर हम वर्टिकल कर्व्स को देखते हैं यहाँ पे ध्यान से, तो वर्टिकल कर्व क्या होता है कि वर्टिकल अलाइनमेंट की बात करें कि भाई हमको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाना है जो कि डिफरेंट एलिवेशन से ए से बी पे है। तो दो तरीका है, या तो आप ग्रेडियंट के थ्रू चले जाओ या आप कर्व्स के थ्रू चले जाओ। ठीक है, ग्रेडियंट के थ्रू चले जाओ या कर्व्स के थ्रू चले जाओ। तो मैंने बोला अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ वर्टिकल कर्व में, तो मैंने बोला यहाँ पे सबसे पहले चार टाइप के ग्रेडियंट आपको देखने को मिलते हैं। वो होते हैं ruling gradient, limiting gradient, exceptional gradient and minimum gradient. अगर मैं इनको अरेंज करता हूं असेंडिंग ऑर्डर में तो मिनिमम ग्रेडियंट सबसे छोटा होता है, फिर होता है रूलिंग ग्रेडियंट, फिर होता है लिमिटिंग ग्रेडियंट और फिर होता है एक्सेप्शनल ग्रेडियंट। तो इस तरीके से आप ग्रेडियंट को देख पाते हो। ठीक है सर, मैंने बोला नेक्स्ट हम बात करें किसके बारे में, ग्रेड कंपनसेशन। बहुत ही ईजी टर्म है, जल्दी से क्वेश्चन बनता है, बस आपको पता होना चाहिए कि आप एग्जैक्टली क्या जानना चाह रहे हो। ठीक है, एग्जैक्टली आप क्या जानना चाह रहे हो ये इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं इसकी बात करता हूं, अगर मैं इसकी बात करता हूं, ध्यान से देखिएगा, ये स्क्रीन पर रिफ्लेक्शन दिख रहा है कुछ तो भी, ये अभी देखो अब ब्लू दिख रहा है, कुछ भी खोल लेता हूँ ताकि वो हो जाए, ब्लैक नहीं दिखे, वाइट और वो नहीं दिखे। ये लो इसको डाल देता हूँ यहाँ पे। अरे यार,
हेलो बच्चों, welcome back.
अरे रुको भाई, वीडियो नहीं चाहिए, कुछ वो चाहिए, फोटो चाहिए, नहीं ये भी नहीं है, रुको जरा दो मिनट दो। ठीक है, कुछ खुल गया है, सॉरी, ये लो, अब नहीं दिखेगा, रिफ्लेक्शन कम दिख रहा होगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्या बात करी आपसे, तो मैंने आपसे बोला कि अगर आप वर्टिकल कर्व्स के बारे में बात करोगे तो वर्टिकल कर्व्स आपसे बोलता है कि ये minimum gradient, ruling gradient, limiting gradient और एक्सेप्शनल ग्रेडियंट। तो आपने देखा कि एक्सेप्शनल ग्रेडियंट मैक्सिमम होता है, फिर लिमिटिंग ग्रेडियंट होता है, फिर रूलिंग ग्रेडियंट होता है, फिर मिनिमम ग्रेडियंट होता है। ठीक है सर, मैंने बोला ग्रेड कंपनसेशन के बारे में बात कर रहे थे। ग्रेड कंपनसेशन बहुत ही ईजी टर्म है, आराम से क्वेश्चन बनता है, बस आपको पता होना चाहिए क्या हो रहा है। तो देखो जरा यहाँ पे ग्रेड कंपनसेशन के लिए दो फॉर्मूले बोले जाते हैं, one is thirty plus R by R and second is seventy five by R. पर हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने मुझसे पढ़ा होगा कभी भी, तो मैं बोलता हूं कि analysis plays a very important role. तो आपको क्या करना है कि अगर आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर 45 मीटर से कम है तो आप कौन सा फॉर्मूला यूज करते हो, thirty plus R by R use करोगे। और अगर आपका radius of curvature greater than 45 metre है तो आप क्या यूज करोगे, 75 बाय are को यूज करोगे। ठीक है, ये बात तो हमारे समझ में आ गई। तो आपने क्या बोला, वैसे तो इन दोनों को यूज करते हैं लोग और मिनिमम वैल्यू को निकालते हैं और उसको ग्रेड कंपनसेशन बोलते हैं, लेकिन नहीं, हम क्यों दोनों निकालेंगे, हमको तो एग्जाम में टाइम सेव करना है। तो हम क्या करेंगे कि आर जिसका भी आर लेस देन 45 है, अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर 45 से कम दिया है तो हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे, और अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर 45 से ज्यादा दिया है तो हम इस, इसको यूज करेंगे।
नेक्स्ट हम बात, बात करते हैं कि अगर आपका ग्रेड कंपनसेशन निकल गया है तो यहाँ पे कई बार आपसे कंपनसेटेड ग्रेडियंट पूछता है, और कंपनसेटेड ग्रेडियंट के लिए बोला जाता है कि ग्रेडियंट माइनस ग्रेड कंपनसेशन। ये कौन सा ग्रेडियंट है, कई बार इसको रूलिंग ग्रेडियंट ही बोलते हैं। तो रूलिंग ग्रेडियंट दिया रहेगा, उसमें से माइनस कर देना ग्रेड कंपनसेशन, तो आपका कंपनसेटेड ग्रेडियंट आपके सामने आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें, grade compensation is not necessary for the gradient greater than four percent. इसका मतलब है कि अगर आप ग्रेड कंपनसेशन निकाल रहे हो, आप कंपनसेटेड ग्रेडियंट निकाल रहे हो और उसकी वैल्यू अगर चार परसेंट से कम आ रही है तो आप उसका फाइनल आंसर जो करोगे वो कितना करोगे, फोर परसेंट करोगे। तो इसको याद रखना, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आता ही है, क्योंकि एक्सेप्शन है ना, ये क्योंकि एक्सेप्शन है। तो मैंने आपको जब ये आपको पीडीएफ हो गया आपके पास, तो हर चीज को बहुत अच्छे से मार्क किया है, हर चीज को बहुत अच्छे से मार्क किया है। तो इस पीडीएफ को अपने पास रखना और एग्जाम के पहले कम से कम दस बार रिवाइज करना। और मैं वीडियो में इसीलिए बहुत ज्यादा बातें नहीं कर रहा हूं ताकि आप वीडियो को भी 1.5x पे बहुत अच्छे से पढ़ पाओ, ठीक है। ठीक, चलिए आइए थोड़ी सी और बात करते हैं। तो मैंने बोला यहाँ पे अभी और बात करना है, अगर हमको हमको किसके बारे में बात करना है, वर्टिकल अलाइनमेंट के बारे में बात करना है। तो देखिएगा जरा यहाँ पे, क्योंकि हमने ग्रेडियंट तो देख लिया, कर्व्स नहीं देखा। तो अब हम कर्व्स की जब बात करेंगे तो कर्व्स में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा समिट कर्व और क्रेस्ट कर्व। तो अगर मैं आपसे समिट कर्व के बारे में बात करूंगा तो समिट कर्व क्या होता है, ये जो कर्व आपको दिख रहा है, समिट कर्व को पहचानेंगे कैसे? तो समिट कर्व हमेशा कॉन्केव डाउनवर्ड होगा, कॉन्वेक्स अपवर्ड होगा। तो ये कॉन्केव पार्ट है, ये कॉन्केव पार्ट है, और ये जो ऊपर से आपको दिख रहा है ये कौन सा पार्ट है, आपने बोला ये कॉन्वेक्स पार्ट है। तो concave concave upward, sorry convex, concave downward और कॉन्वेक्स अपवर्ड। मैंने बोला जब भी जो भी वर्टिकल इंटरसेक्शन पॉइंट है वो कहाँ लाई करेगा, तो आपका जो वर्टिकल इंटरसेक्शन पॉइंट है वो हमेशा लाई करेगा इसके ऊपर साइड, कर्व के ऊपर साइड। मैंने बोला यहां से आपको डेविएशन एंगल निकालना पड़ेगा, एन जिसको मैं बोल रहा हूं। तो डेविएशन एंगल कैसे निकालेंगे, तो n is equal to N one percent minus N two percent, minus of minus N two percent. तो ये किसकी बात करता है, ये एल्जेब्रिक डिफरेंस लेते हैं हम। जब भी हमको ये निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, एल्जेब्रिक डिफरेंस पता करते हैं। तो हमने एल्जेब्रिक डिफरेंस ले लिया, तो हमने एल्जेब्रिक डिफरेंस ले लिया, तो N one percent minus minus of N two percent will give you capital N. ठीक है, यहाँ पे एक और चीज बात करें कि preferred shape for summit curve. ठीक है, तो अगर आप आ, इसके हिसाब से बात करोगे, क्या बोलते हैं, आईआरसी के हिसाब से बात करोगे तो preferred shape is square parabola, preferred shape is square parabola. लेकिन अगर आपसे पूछेगा कोई भी बताइए आइडियल शेप क्या होगा, तो आइडियल शेप is circular. तो अगर आपसे कोई भी बात करेगा कि what is the ideal shape, तो ideal shape for the summit curve is circular in shape. ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपसे gate examination में पूछा जा चुका है। चलिए आइए और बात करते हैं। तो यहाँ पे पूछेगा formula length of summit curve के बारे में, तो मैंने बोला फिर से दो केसेस बनेंगे यहाँ पे आपके। पहला बोलेगा केस नंबर वन, जब लेंथ ऑफ कर्व क्या होगा आपका, छोटा होगा एसएसडी से, सॉरी बड़ा होगा एसएसडी से।
तो अगर आपका लेंथ ऑफ कर्व एसएसडी से बड़ा है तो हमारे जितने स्टूडेंट है उनको जो फॉर्मूला याद रखना है उनको ये फॉर्मूला याद रखना है कि L is equal to N S square divided by twice of under root of capital H plus under root of small h का होल स्क्वायर। जहां पे कैपिटल एच की जो वैल्यू है, अगर देखो इसका फिर शॉर्ट फॉर्म आपको याद रखना है, लेकिन इसको भी याद रखना है। क्यों? क्योंकि अगर क्वेश्चन में एच की वैल्यू और स्मॉल एच की वैल्यू चेंज कर दी तो ये फिर एप्लीकेबल नहीं होंगे, लेकिन अगर नहीं करी चेंज तो इनको अप्लाई कर लेंगे। तो अगर इसको चेंज कर दिया तो डायरेक्ट ऐसे ही फॉर्मूला यूज करोगे। अगर नहीं चेंज किया है तो देखो एसएसडी के लिए अगर कभी भी बात करेगा तो L is equal to length of summit curve would be equal to N S square by four point four. और अगर लेंथ ऑफ वैली कर्व की बात करेगा, सॉरी ओएसडी की बात करेगा या आईएसडी की बात करेगा तो L is equal to N S square by nine point six. ठीक है, ठीक। नेक्स्ट इसी का केस नंबर टू आता है आपके सामने। केस नंबर टू बोलता है when length of curve is less than sight distance. तो यहां से अगर आप एसएसडी के फॉर्मूले की बात करोगे तो L is equal to two S minus four point four by N के बराबर। और अगर आप किसकी बात करते हो, ओएसडी की बात करते हो, तो L is equal to two S minus nine point six by N के बराबर। ठीक है, ठीक सर। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे वैली कर्व की बात करें और सैग कर्व की अगर हम बात करें तो वैली कर्व को कैसे पहचानोगे? तो वैली कर्व में आप बोलोगे कि यार जो वर्टिकल इंटरसेक्शन पॉइंट है वो कर्व के नीचे होता है। जो आपका वर्टिकल इंटरसेक्शन पॉइंट है वो हमेशा कर्व के नीचे देखने को मिलेगा। ये कॉन्केव अपवर्ड होता है और कॉन्वेक्स डाउनवर्ड होता है। ठीक है, जो आपका डेविएशन एंगल है उसको तो वैसे ही निकालते हैं जैसे आप जनरली निकालते हो। नेक्स्ट हमने बोला यहाँ पे प्रेफरेबल शेप क्या होता है, क्यूबिक पैराबोला। बट आईआरसी क्या सजेस्ट करती है? आईआरसी सजेस्ट करती है स्क्वायर पैराबोला। क्यों? क्योंकि स्क्वायर पैराबोला इंप्लीमेंट करने में इजी होता है। ठीक है सर, तो ये तो हुई बात किसके बारे में, समिट कर्व के बारे में। अब मैं वैली कर्व देख रहा था तो मेरे को लेंथ ऑफ वैली कर्व निकालना पड़ेगा। तो लेंथ ऑफ वैली कर्व में तीन चीजों को बहुत ध्यान रखा जाता है। सॉरी, जब हम वैली कर्व के बारे में बात करते हैं और जब हम डिजाइन करते हैं वैली कर्व को तो हम चार चीजों को बहुत ध्यान रखते हैं। कौन कौन सी चार चीजें? पहला है आपका कंफर्ट कंडीशन, दूसरा आपका हेडलाइट साइड डिस्टेंस, तीसरा आपका क्रॉस ड्रेनेज और चौथा है आपका एस्थेटिक अपीयरेंस। तो कभी भी अगर क्वेश्चन में ये चारों पॉइंट्स लिखे हैं तो yes these all four are considered while while designing a valley curve. देखो यहाँ पे अगर वैली कर्व के लिए कोई बात करता है as per the comfort condition अगर कोई भी आपसे बात करेगा तो हमने बोला कि यहाँ से लेंथ ऑफ वैली कर्व की अगर आपसे बात करी जाएगी तो this value is 0.38 under root of N V cube. ठीक है, तो as per the comfort condition अगर आपसे बात की जाएगी तो जो फॉर्मूला है आपका वो है 0.38 under root of N V cube, जहां पे अगर मैं वी की बात करूं तो वी किस किस में है आपका केएमपीएच में है। वी किस में है आपका केएमपीएच में, एन क्या है डेविएशन एंगल। सिमिलरली अगर आपसे बात करी जाएगी as per headlight condition, headlight sight distance condition, तो यहाँ पे हम दो केसेस कंसिडर करते हैं। पहला कि जब आपका लेंथ ऑफ वैली कर्व क्या हो, बड़ा हो एसएसडी से, तो अगर आपका लेंथ ऑफ कर्व एसएसडी से बड़ा होगा तो आप बोल पाओगे कि length of valley curve is equal to N S square divided by 1.5 plus 0.035 S के बराबर। तो L V is equal to N S square by 1.5 plus 0.035 S के बराबर। तो यहाँ पे एस तो हमारा साइट डिस्टेंस है, एन डेविएशन एंगल है, एस क्या है, ये भी साइट डिस्टेंस है। तो आपने देखा N S square by 1.5 plus 0.035 S के बराबर। सिमिलरली केस नंबर टू की बात करिए, जब लेंथ ऑफ वैली कर्व जो है आपका वो एसएसडी से कम है, तो आपने बोला it is equal to two S minus one point five plus zero zero point zero three five S by N के बराबर, एन डेविएशन एंगल है यहाँ पे। अब देखो इसी का एक, एक स्टूडेंट का मेरे पास कॉल आया था अभी लाइक दो तीन दिन पहले की बात है। तो उसने बोला कि सर मैं एक टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था जिसमें ना मेरे से अल्फा की जो वैल्यू है, मतलब बीम की जो value, beam angle subtended by the beam, light beam is 1.55 degree, ठीक है, और average height of driver eye is something given as zero point, sorry average height of headlight is 0.95। तो जो ये, ये जो भी आपने डिराइव किया है यहाँ पे फॉर्मूला, वहां पे आपने average height of, average height of light जो कंसिडर करी है वो 0.75 मीटर कंसिडर करी है, और यहाँ पे जो भी आपने एस की वैल्यू, सॉरी वो ये कंसिडर करिए, और जो भी आपने अल्फा कंसिडर करा है वो वन डिग्री कंसिडर करा है। तो अगर आपको ओरिजिनल फॉर्मूला पता है तभी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो इसलिए आपको बोला जाता है कई बार कि कुछ चीजों को डेप्थ में पढ़ना जरूरी है, कुछ चीजों को डेप्थ में पढ़ना जरूरी है। तो इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूं कि इस तरीके से भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, ठीक है, परफेक्ट। तो यहां तक की बात पूरी हुई, ठीक है। तो हमको लगे हैं 53 मिनट्स जिसमें हमने दोनों बातें कर ली है, जिसमें हमने दोनों बात कर ली, introduction and geometric design. Next अब जो हम बात करने वाले हैं वो किसके बारे में बात करेंगे, तो मैंने बोला अब जो नेक्स्ट मैं बात करूंगा आपसे वो ट्रैफिक इंजीनियरिंग के बारे में बात करूंगा। चलिए आइए ट्रैफिक इंजीनियरिंग को देखते हैं फिर हम। तो मैंने बोला अगर हम ट्रैफिक इंजीनियरिंग के बारे में बात कर रहे हैं तो इसमें हमने बोला सबसे पहले theoretical maximum capacity, theoretical maximum capacity कि कितना मैक्सिमम वॉल्यूम कोई भी रोड एक्वायर कर सकता है, कितना maximum value, traffic volume maximum कितना हो सकता है। तो कैपेसिटी आपको वर्ड ही रिप्रेजेंट कर रहा है, कैपेसिटी, कैपेसिटी मतलब औकात, तो मैक्सिमम क्या कैपेसिटी है, तो इसी को बोलते हैं ट्रैफिक वॉल्यूम। तो मैक्सिमम ट्रैफिक वॉल्यूम को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो हमने बोला maximum traffic volume C is equal to capacity is equal to thousand V by S के बराबर। यहाँ पे वी किसमें है, के एम पी एच में। मैंने बोला वी किसमें है, के एम पी एच में, और एस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वैसे तो ये स्पेस हेडवे को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन इसको आप S is equal to zero point two V plus six लिख सकते हो। याद आया ये कहाँ देखा होगा, ये आपने एस एस डी में देखा होगा, ये आपने कहाँ देखा होगा, एस एस डी में देखा होगा। Similarly next passenger car unit के बारे में बात की गई है, इसको मैं आगे डिस्कस करूंगा क्योंकि एक जगह मैंने इसकी वैल्यूज को लिखवा है। नेक्स्ट हमने बात करी यहाँ पे एक्सीडेंट स्टडीज के बारे में। तो मैंने बोला एक्सीडेंट स्टडीज में वही हमारे बचपन की फिजिक्स आ गई है। तो अगर हमारे बचपन की फिजिक्स आपके पास है तो मैंने आपसे बोला कि E is equal to मैंने आपसे बोला E is equal to V B dash minus V A dash divided by V A minus V B, V B dash minus V A dash divided by V A minus V B. तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ई। ई आपका रिप्रेजेंट कर रहा है कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को। मैंने बोला ई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आपने बोला कि ई रिप्रेजेंट कर रहा है कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को, और जिसमें कि ऊपर वाली जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है, नीचे वाली जो वेलोसिटी का एक्सप्रेशन है वो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच को रिप्रेजेंट कर रही है। ठीक है, यहाँ पे ई की वैल्यू को वन लिया हमने, जो बोलता है कि परफेक्टली प्लास्टिक है, और अगर ई की वैल्यू जीरो इसका मतलब perfect, sorry perfectly elastic collision है अगर कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन वन है, और E is equal to zero है इसका मतलब ये परफेक्टली प्लास्टिक कोलिजन आपको देखने को मिला। नेक्स्ट अगर मैं टाइप्स की बात करता हूं तो देखिएगा जरा यहाँ पे कि पहला मैंने आपको बताया कि collision of moving with a, sorry मैंने बोला यहाँ पे हम जो कोलिजन्स की बात कर रहे हैं या हम एक्सीडेंट की बात कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि when a moving vehicle collides with a parked vehicle, एक मूविंग व्हीकल किसी पार्क्ड व्हीकल को जाके ठुक जाता है तो क्या क्या एक्सप्रेशन होंगे। तो मैंने बोला फर्स्ट आपको we three निकालना पड़ेगा, मैंने पूरा उल्टा ही कैलकुलेशन लिख रखा है। तो we three की वैल्यू हो जाएगी two into G into F into S two. S two वहां डिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, एफ लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन है, जी जी नाइन पॉइंट एट वन है, तो यहां से वैल्यू निकाल लोगे we three की। V two is equal to M A plus M B by M A multiplied by V three. तो एम ए और एम बी में रिलेशन कभी कभी दिया होता है कि M A is M B is इतना टाइम्स ऑफ एम ए या M A by M B is value this, M B by M A value is this, तो वो आप यहां से we to निकाल लोगे। नेक्स्ट बात करेंगे we three के बारे में, <coughs> सॉरी we one के बारे में, क्योंकि we to आ गया तो V one is equal to V two का square plus twice of G into F into S one. S one वापस से वही ब्रेकिंग डिस्टेंस को रिप्रेजेंट किया है। ठीक है, ठीक है, तो यहां तक की बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट बात करें वेहिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। अगर हम बात करते हैं तो वेहिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स में इसकी जो मैक्सिमम हाइट कंसिडर करी जाती है that is equal to 4.75 metre, maximum width is 2.44 metre, maximum length is 18 metre and maximum weight is 52.2 tons. ठीक है, तो इसको आपको याद रखना पड़ेगा, इसलिए मैंने डेटा डायरेक्ट डायरेक्ट यहाँ पे लिखवा दिया। नेक्स्ट अगर बात करते हो braking test to find the skid resistance. Skid resistance के क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं, बस न्यूटन्स की इक्वेशन लगानी है और आंसर आपके हाथ में आता है, तो आपको इसको जरूर देखना है। उन्होंने बोला कि इन तीन में से कोई भी दो पैरामीटर अगर आपको पता है तो आप क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर लोगे। पहला is length of skid mark, मतलब ब्रेकिंग डिस्टेंस, दूसरा इज इनिशियल स्पीड ऑब्वियसली, तीसरा actual duration of brake application मतलब ब्रेकिंग टाइम। तो ब्रेकिंग टाइम या ब्रेकिंग डिस्टेंस या इनिशियल स्पीड में से कोई भी बात, अगर दो बातें आपको पता है, कोई भी रैंडम दो बात पता है, तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो यहां से ये यहां तक की बात हुई। चलिए आइए थोड़ा सा और आगे बात करते हैं। तो मैंने आपसे बोला नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं तो नेक्स्ट देखिएगा representation of traffic volume data. Traffic volume data को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो हमने बोला यहाँ पे, तो अगर representation of traffic volume data के बारे में बात करते हैं तो हमने आपसे बोला कि A A D T annual average daily traffic. तो अगर मैं ए ए डी टी की बात करूं तो this A A D T is equal to number of vehicles in a year divided by 365। ठीक है, तो एक साल में जितने भी व्हीकल आ रहे हैं उनको 365 से डिवाइड कर दोगे तो it represents the A A D T value. Next अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एनुअल एवरेज आवरली ट्रैफिक, तो आपने बोला it is A A D T by 24। Next हमने बोला है annual, sorry average daily traffic, जिसको ए डी टी बोला है, तो यहाँ पे हमने ए डी टी में कभी भी सीजनल वेरिएशन को कंसिडर नहीं किया जाता है। तो आपने बोला it is number of vehicle एक वीक में बोल दो या मंथ में बोल दो डिवाइडेड बाय 7 अगर वीक लिया है, और अब मंथ लिया है तो 30। नेक्स्ट हमने बोला डिजाइन आवरली वॉल्यूम, तो डिजाइन आवरली वॉल्यूम वो वॉल्यूम होता है that will exceed only 29 times in a year. Design hourly volume is that volume which will exceed only 29 times in a year. तो 29 बारी वो क्रॉस हो रहा है, तो हमने इसीलिए उसको थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम बोला है। ठीक है, हमने उसको इसीलिए थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम बोला। तो वही हमारा डिजाइन आवरली वॉल्यूम, जिसको हमने क्या बोला है कि थर्टीएथ हाईएस्ट आवरली वॉल्यूम। तो it is that hourly volume which will exceed only 29 times in a year. एक साल में केवल 29 टाइम्स वो क्या हो रहा है, क्रॉस हो रहा है। ठीक है सर। <coughs> एक और बात बोल दी इन्होंने कि जो भी डिजाइन आवरली वॉल्यूम होता है वो सेवन टू टेन परसेंट होता है ए ए डी टी का। ठीक है, तो ठीक है, कोई बात नहीं, सेवन टू टेन परसेंट याद रहेगा हमको। नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो यहाँ पे हमने बात करी है एवरेज स्पीड के बारे में बात करी है। यहाँ पे हमने किसके बारे में बात करी है, एवरेज स्पीड के बारे में बात करी है। अब ये दोनों एवरेज स्पीड को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, स्पेस मीन स्पीड भी और टाइम मीन स्पीड भी। लेकिन जब भी आप स्पेस मीन स्पीड की बात करोगे तो ये किसी भी एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन में बात करते हैं कि यहाँ से इस सेक्शन वन वन से इस सेक्शन टू टू के बीच में जो गाड़ियां जा रही हैं उनको कितना टाइम लग रहा होगा, वहां से हम स्पॉट स्पीड कैलकुलेट करना चाहते हैं, वहां से हम स्पॉट स्पीड कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो वो रिप्रेजेंट करता है स्पेस मीन स्पीड को। तो स्पेस मीन स्पीड का जो फॉर्मूला बोलता है that is V S, space mean speed is equal to N upon one by V one plus one by V two plus one by V three dash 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 one by V N. ठीक है, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हार्मोनिक मीन को रिप्रेजेंट कर रहा है। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ टाइम मीन स्पीड की, तो टाइम मीन स्पीड में एग्जैक्टली क्या होता है, टाइम मीन स्पीड में हम किसी एक पॉइंट पे बात करते हैं कि ये एक सेक्शन है, इसको क्रॉस करने में कितना क्या स्पीड है, तो यहां से हम स्पॉट स्पीड कैलकुलेट करते हैं। So this value V T is equal to N upon V one plus V two plus V three dash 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 dash. Note डाल के हमने लिख रखा है if all the vehicles are moving at the same speed, अगर सारे व्हीकल, जितने भी व्हीकल आप देख रहे हो, अगर सारे व्हीकल सेम स्पीड से मूव कर रहे हैं तो what would be the speed. तो आपने बोला what would be the, all the vehicles are moving with the same speed, तो फिर स्पेस मीन स्पीड और टाइम मीन स्पीड क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पे ये बोला एक और बात कि आपको ये बात पता है कि एरिथमेटिक मीन हमेशा ज्यादा आता है किससे, हार्मोनिक मीन से। तो यहाँ पे हमेशा टाइम मीन स्पीड की वैल्यू ज्यादा आएगी किससे, स्पेस मीन स्पीड से। ठीक है सर, ये बात हमारे समझ में आ गई। नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा, हाँ, नेक्स्ट हमने यहाँ पे बता रखा है कि दोनों के बीच के रिलेशन की बात कर रखी है। तो मैंने बोला वीटी के लिए अगर मैं बात करूँ टाइम मीन स्पीड, तो आप बोल रहे हो यहाँ पे कि टाइम मीन स्पीड जो है, टाइम मीन स्पीड जो है VT is equal to VS plus sigma square by VS के बराबर, plus sigma square by VS के बराबर। तो VT is equal to VS plus sigma square by VS के बराबर। सिमिलरली अगर मैं वीएस बोल रहा हूँ तो VS is equal to VT minus होना चाहिए जहां तक ये minus sigma square by VT के बराबर, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का रिलेशन है। तो आपको ये पता चलता है कि जैसे ही डेविएशन जीरो हुआ वैसे ही VT is equal to क्या हो जाएगा, वीएस। और डेविएशन जीरो कब होगा, when all the vehicles are moving with the same speed. जब सारे व्हीकल्स किससे मूव कर रहे होंगे, सेम स्पीड से मूव कर रहे होंगे, ठीक है। कुछ और बातें हैं, कुछ और भी बातें हैं जो gate exam में आपसे डायरेक्ट डायरेक्ट पूछी जाएगी। जैसे कि जैसे कि ये कि अगर मैं यहां पे बात करता हूं methods of spot speed study, तो कई बार आपसे सीधा सीधा नाम पूछा जाता है कि आउट ऑफ दीज मेथड्स कौन सी यूज की जाती है स्पॉट स्पीड पता करने के लिए। तो इसीलिए मैंने इनको भी कंक्लूड मतलब आपका इंक्लूड किया इस वीडियो में, तो इनको बहुत ध्यान से देखना। तो मैंने बोला methods of spot speed study की अगर बात की जाएगी तो आपने बोला एनोस्कोप मेथड या इसी को बोला मिरर बॉक्स मेथड, पहला तरीका। दूसरा आपने बोला यहाँ पे रडार स्पीड मेथड, तीसरा is photographic method and fourth is elevated observation, ठीक है। तो ये चार मेथड है। इन चार मेथड में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये ऊपर वाली। तो ऊपर वाली को हमने एनोस्कोप मेथड को बताया कि एक्सप्रेशन स्पॉट स्पीड कैसे पता करते हैं। तो जब आप स्पॉट स्पीड पता करोगे तो ये डी बताएगा एक क्रॉस सेक्शन से दूसरे क्रॉस सेक्शन का distance D, L is the length of wheel base and T two minus T one is the time difference that is required to cross the particular section, ठीक है। उस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन को क्रॉस करने के लिए कितना डिस्टेंस चाहिए, that is T two minus T one. मैंने बोला अगर मैं यहाँ पे representation of spot speed data के बारे में बात करता हूँ कि कैसे स्पॉट स्पीड डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है, तो ये बोल रहा है कि spot speed is conducted only when traffic volume is less than 500 vehicle per hour. तो स्पॉट स्पीड कब कंडक्ट करते हैं? तो मैंने बोला कि स्पॉट स्पीड कंडक्ट करते हैं जब हमारा ट्रैफिक वॉल्यूम जो है वो एक ही बार तो यहां तक पहुंचा है ना ओरिजिन और डेस्टिनेशन में, तो ये फिर किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? अगर ये ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन में एक ही बार पहुंच रहा है तो ये एक ट्रिप को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? एक ट्रिप को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। एक ट्रिप, कंप्लीट ट्रिप आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है यहां तक की बात? तो ये हुई बात किसके बारे में? डिजायर लाइंस के बारे में। ठीक है सर, अगर ये आपको समझ में आती है पूरी बात है तो चलिए आइए और बात करते हैं। तो यहाँ पे बात करिए हमने स्पेस हेडवे के बारे में। तो अब देखिएगा स्पेस हेडवे क्या होता है, देखिएगा स्पेस हेडवे क्या होता है। तो space headway is the space interval between two successive vehicle moving in the same lane. तो space headway is the space interval between two vehicles moving in the same lane. तो इन दोनों के बीच में फ्रंट से फ्रंट में कितना व्हीकल है, ये है आपका स्पेस हेडवे। मैंने बोला ये किसको रिप्रेजेंट करोगा, स्पेस हेडवे को, same lane and measured from head to head. Space headway का एक सबसे खास बात यह है कि उसको ट्रैफिक डेंसिटी के से रिलेट किया जा सकता है कि K is inversely proportional to space headway. और अगर मैं इसको बात करता हूं, क्योंकि मैं यूनिट लेंथ के लिए बात करता हूं, तो अगर मैंने बोला कि जैसे मान लेते हैं कि स्पेस हेडवे की वैल्यू 10 मीटर है, हर एक व्हीकल के गाड़ी के बीच के डिस्टेंस 10 मीटर है, तो इसको किलोमीटर में चेंज करना पड़ेगा, तो डिवाइड बाय 1000 कर दूंगा। तो यहाँ से कोई भी अगर मेरे से ट्रैफिक डेंसिटी पूछता है तो मैं बोल पाऊंगा कि traffic density is 100 vehicle per kilometre. समझ में आया? तो ऐसे मैं बोल पाऊंगा कि ट्रैफिक डेंसिटी स्पेस हेडवे के थ्रू, कि अगर मैं कोई स्पेस हेडवे पता होगा तो मैं आराम से ट्रैफिक डेंसिटी बता दूंगा, मैं आराम से ट्रैफिक डेंसिटी बता दूंगा। ठीक है सर, <coughs> ठीक है, ये तो हमारे समझ में आया। सिमिलरली अगर आपसे टाइम हेडवे के बारे में कोई भी बात करेगा तो time headway is the time interval between two successive vehicle moving in the same lane as the day passes a particular section on the road. इसको भी अगर मैं बना के बताऊं तो ये ऐसा ही है कि हमने किसी भी एक सेक्शन के बीच में बात करी और यहाँ से कोई भी व्हीकल क्रॉस कर रहा है किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, हम उस टाइम को नोट करते जा रहे हैं कि हाँ ठीक है। तो ये आ, ये जो होगा हमारा कि हमने यही बात करी यहाँ पे कि कितना वैल्यू आ रहा है, ठीक है, कितना वैल्यू आ रहा है। तो जब भी हमारा व्हीकल क्रॉस कर रहा है, तो जब भी हमारा व्हीकल क्रॉस कर रहा है तो वो हमने देखा, ठीक है। तो traffic volume is equal to one upon time headway, ठीक है, क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम, traffic volume is equal to one upon time headway, ठीक है सर। मैंने बोला इसी के बाद अगर मैं आपसे बात करता हूँ Q is equal to K into V की, तो अच्छा इसके भी बारे में बताता हूँ कि इसकी भी खास बात यह है कि ये टाइम हेडवे है, इसकी भी खास बात यह है कि ये टाइम हेडवे है, ये ट्रैफिक वॉल्यूम है, ये टाइम हेडवे, ये ट्रैफिक वॉल्यूम है। तो हम इसको रिलेट कर सकते हैं कि traffic volume is inversely proportional to time headway, और ट्रैफिक वॉल्यूम को Q से रिप्रेजेंट करते हैं, तो Q is equal to one by T बोलते हैं। अब देखो टाइम हेडवे मैंने बोला तो हर एक गाड़ी के व्हीकल के इंटरवल में मैं बोल देता हूँ कि 60 सेकेंड है अगर सबके गाड़ी का इंटरवल, लेकिन मेरे को तो पर आवर में चाहिए रहता है, तो मैं इसको डिवाइड बाय 3600 करता हूँ। तो अगर ये डिवाइड बाय 3600 है तो ये 3600 ऊपर पहुंच जाएगा, तो ये वैल्यू हो जाएगी 3600 डिवाइडेड बाय 60, तो this value would be coming out as six six thirty six, sixty value. तो ये क्या आ रहा होगा, 60 व्हीकल पर आवर क्रॉस कर रहे होंगे। कितना वैल्यू आ रहा होगा, 60 व्हीकल पर आवर। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रैफिक वॉल्यूम को, ट्रैफिक वॉल्यूम को। अब आपको यार बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा होगा, ट्रैफिक वॉल्यूम, डेंसिटी, क्या क्या बोल रहे हो सर ये। तो मैंने बोला नहीं रुको, तुमको उसके लिए क्या जानने की जरूरत है, ये एक्सप्रेशन जानने की जरूरत है। Q is equal to K into V। Q किसको रिप्रेजेंट करता है, ट्रैफिक वॉल्यूम को, K किसको रिप्रेजेंट करता है, ट्रैफिक डेंसिटी को, और V किसको रिप्रेजेंट करता है, वेलोसिटी को। तो ट्रैफिक वॉल्यूम की जो आप, आप यूनिट की बात करोगे तो इसके यूनिट्स के बारे में अगर कोई भी आपसे बात करता है तो that is vehicle per hour, इसकी ट्रैफिक डेंसिटी की कोई भी बात करता है तो it is vehicle per kilometre, और वेलोसिटी की कोई भी बात करता है तो वेलोसिटी तो वेलोसिटी है भाई, है ना, जिसको हम बोल देते हैं kilometre per hour, kilometre per hour. इस तरीके से हम इसको देखते हैं, ठीक है। <coughs> ठीक, नेक्स्ट अब मैं आपसे बात कर रहा हूं पीसीयू। पीसीयू में जो बात इंपॉर्टेंट है वो ये है कि देखो अगर अगर हमारे एक ही रोड पे एक साइकिल चल रही है, एक ट्रक चल रहा है, एक बुलक कार्ट चल रही है, एक ऑटो रिक्शा चल रहा है और एक कार चल रही है, तो सबका इंपैक्ट बहुत डिफरेंट होगा आपके पेवमेंट के ऊपर। As per the engagement, as per the weight, as per the impact on the pavement, हर एक केस में सबका इंपैक्ट डिफरेंट होगा। तो फिर हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे? इतना वाइड कैलकुलेशन तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। तो उस केस में हम क्या करते हैं कि जितने भी हमारे व्हीकल है हम सबको किस में कन्वर्ट कर देते हैं, पैसेंजर कार यूनिट्स के टर्म्स में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर हमने सबको पैसेंजर कार यूनिट के टर्म में कन्वर्ट कर दिया तो हमने इसका मतलब है सबको पैसेंजर कार में कन्वर्ट कन्वर्ट कर दिया, तो सबका इक्विवेलेंट वैल्यू कुछ तो कुछ डिफरेंट होगा, लेकिन पैसेंजर कार के टर्म्स में हमने इक्विवेलेंट वैल्यू निकाल ली। तो ये बताना चाहते हैं कि इक्विवेलेंट वैल्यू आपको कितनी देखने को मिलेगी। तो मैंने बोला अगर मैं स्कूटर की बात करूंगा तो in terms of passenger car unit that value would be equal to 0.5। मैंने बोला कार की या ऑटो रिक्शा की बात करूंगा तो that value would be equal to 1 के बराबर। मैंने बोला साइकिल रिक्शा की बात करूंगा तो that is 1.5, bus truck tractor की बात करूंगा तो 3, हॉर्स ड्रिवन व्हीकल की बात करूंगा तो 4, स्मॉल बुलक कार्ट की बात करूंगा तो 6 और लार्ज बुलक कार्ट की बात करूंगा तो 8। तो ये आपने देखा, इसमें से सबसे ज्यादा जो एग्जाम्स में पूछा जाता है that is bus truck tractor पूछा जाता है, बस ट्रक ट्रैक्टर पूछा जाता है, तो जिसकी वैल्यू कितनी है 3। ठीक है, एग्जाम में अभी तक जितनी भी एग्जाम्स मैंने देखे उसमें सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला पीसीयू वैल्यू is this. ठीक है, <coughs> नेक्स्ट अब हम बात कर रहे हैं ट्रैफिक फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। Now what is this traffic flow characteristics और ट्रैफिक फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स को कैसे देखा जाता है, तो ध्यान से सुनिए ट्रैफिक फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या बात करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ट्रैफिक फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स बात करता है कि आपके गाड़ियों का मूवमेंट कैसा हो रहा होगा, और अगर कैसा हो रहा होगा ये किस पे डिपेंड करता है, तो ये डिपेंड करता है यार वेलोसिटी के ऊपर कि आपकी जो भी गाड़ियां हैं वो वेलोसिटी के किस प्रोफाइल को फॉलो कर रही होगी। तो हमारी जो वेलोसिटी की प्रोफाइल है वो बहुत डिफरेंट हो सकती है, क्योंकि मैथमेटिकली तो n number of equations are available over there, पर हम कुछ दो या तीन की बात करेंगे जिसको भी हम, क्योंकि ये पोर्शन से आपको gate में क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है, ये हो गया वेबस्टर मेथड हो गया, ऐसी कुछ चीजें हैं जहां से आपको gate में क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। तो अगर मैं यहां से बात करता हूं ट्रैफिक फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स में, तो सबसे पहला वेलोसिटी प्रोफाइल जो मैं कंसिडर कर रहा हूं अपने पेवमेंट का, सॉरी अपनी गाड़ियों का, वो मैं कंसिडर कर रहा हूं लीनियर मेजर, लीनियर वेरिएशन। और लीनियर वेरिएशन को एक और नाम से जानते हैं जिसको हम बोलते हैं green shield model. Linear variation को एक और नाम से जानते हैं जिसको हम बोलते हैं ग्रीन शील्ड मॉडल। तो अगर आप यहाँ पे ग्रीन शील्ड मॉडल की बात करोगे तो v is equal to किसके बराबर, तो आपने बोला v is equal to V S F K minus K square by K J के बराबर, K minus K square by K J के बराबर। तो अगर आप यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा एक्सप्रेशन देखते हो कि v is equal to V S F K minus K square by K J, तो आप समझ जाना कि ये लीनियर रिलेशनशिप की बात हो रही है। और अगर कभी भी लीनियर रिलेशनशिप की बात होगी तो यहाँ पे Q मैक्स अल्टीमेटली हमको क्या निकालना है, मैक्सिमम ट्रैफिक वॉल्यूम। तो Q मैक्स की वैल्यू क्या होगी, तो it is K J into V S F by four के बराबर। अब एग्जाम में इसको कई बार अलग अलग तरीके से दिखाया गया है, जैसे कि जैसे कि Q मैक्स की अगर मैं आपसे बात करता हूं तो Q मैक्स मैंने आपसे बोला कि Q max is equal to किसके बराबर, K is equal to K J by two के बराबर, या V is equal to किसके बराबर, V S F by two के बराबर, या V is equal to किसके बराबर, V S F by two के बराबर। तो K is equal to K J by two और V is equal to V S F by two, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो will get the maximum value, maximum traffic volume, वही हमको पता करना था। सिमिलरली जब हम बात करते हैं लॉगरिथमिक वेरिएशन की बात करते हैं तो उसको बोलते हैं ग्रीनबर्ग मॉडल। सिमिलरली जब हम लॉगरिथमिक वेरिएशन की बात करते हैं तो उसको हम ग्रीनबर्ग मॉडल बोलते हैं। और मैंने बोला for the case of Greenberg model, हम यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो for the case of Greenberg model अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो v is equal to किसके बराबर, v is equal to V S F L N K J by K के बराबर। मैंने बोला अगर मैं इसको देखता हूं तो Q मैक्स कितना होगा, तो Q max K is equal to K J by E and V is equal to V S F, K is equal to K J by E and V is equal to V S F आपको देखने को मिलेगा। अब देखना जरा यहाँ पे, सिमिलरली मैं बात करता हूँ किसके बारे में, अंडरवुड्स मॉडल के बारे में बात करता हूँ। अगर मैं आपसे अंडरवुड मॉडल के बारे में बात करता हूं तो अंडरवुड मॉडल को क्या बोला है, एक्सपोनेंशियल वेरिएशन है, ये एक्सपोनेंशियल वेरिएशन है, जिसमें हमने बोला कि v is equal to V S F into e to the power minus k by K J. जब हम यहाँ पे v की बात करेंगे तो v is equal to V S F by E है, यहाँ पे v is equal to कितना था, V S F था, और k is equal to कितना है, K J। अब आप अगर दोनों को कंबाइंडली देखोगे, इसको और इसको, तो ये दोनों सेम दिख रहे होंगे, V S F into K J by E, V S F into K J by E. But अगर आप इंडिविजुअली देखोगे तो इंडिविजुअली ये दोनों डिफरेंट है। यहाँ पे K की वैल्यू के जे बाई ई है और V की वैल्यू वी एस एफ है, यहाँ पे K की वैल्यू के जे है और V की वैल्यू V S F by E है। तो इंडिविजुअली ये दोनों डिफरेंट है और कंबाइंडली दोनों सेम है। तो यहां पर भी gate एग्जामिनेशन में आपके साथ क्वेश्चन खेला जा सकता है, तो आप इसको याद रखेंगे सब लोग, ठीक है। तो ये तीन मॉडल मैंने आपको बताए कि अभी कभी भी अगर आपसे traffic volume, traffic flow characteristics में बात करता है तो आप कैसे मेजर करेंगे, ठीक। नेक्स्ट जो अब मैं आपसे बात करने वाला हूं दैट इज, नेक्स्ट जो अब मैं आपसे बात करने वाला हूं that is design of amber time के बारे में बात कर रहे हैं। तो एम्बर टाइम को कैसे डिजाइन किया जाता है वो देख रहे हैं हम लोग। तो मैंने बोला डिजाइन ऑफ एम्बर टाइम की बात कर रहे हैं तो इसमें बात करेंगे फॉर नो डिलेमा जोन। अगर आपने कोई भी डिलेमा जोन नहीं प्रोवाइड किया है तो फिर कैसे देखते हैं फॉर नो डिलेमा जोन। तो मैंने बोला यहां से आप टी मिनिमम की बात करोगे तो this T minimum would be equal to S S D plus W plus L divided by capital B. मैंने बोला डब्ल्यू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने बोला डब्ल्यू विड्थ को रिप्रेजेंट कर रहा है। मैंने बोला एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो एल यहाँ पे लेंथ ऑफ व्हील बेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेंथ यहाँ पे लेंथ ऑफ व्हील बेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ से आपके पास डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि डिजाइन दी एम्बर टाइम, तो एम्बर टाइम को आप कैसे डिजाइन करेंगे, S S D plus W plus L divided by capital V. Time है, time is equal to distance upon speed है, distance S S D plus W plus L divided by V के बराबर। अगर आप इसको याद नहीं रख पा रहे हो ऐसे, तो आप कैसे याद रखोगे, ये एक फॉर्मूला, मतलब ये इस तरीके से देखो, एक बना लो, तो देखो ना जरा यहाँ पे ऐसा दिख रहा होगा। तो मैंने बोला यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये एस एस डी बोल देना, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस को डब्ल्यू बोल देना, और गाड़ी इसको क्रॉस करेगी कितनी, एल डिस्टेंस तक, तो इसको एल बोला, इसलिए हमने बोला S S D plus W plus L divided by capital V velocity. तो वो किसको रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, वो आपके टाइम को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, वो आपके टाइम को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा, ठीक है। मैंने बोला नेक्स्ट हम सैचुरेशन कैपेसिटी की बात कर रहे थे, तो saturation capacity S is equal to किसके बराबर होता है, तो मैंने बोला it is 3600 divided by H, और एच यहाँ पे क्या है, time headway, saturation capacity. Similarly हम यहाँ पे ग्रीन रेशियो की बात करते हैं, तो ग्रीन रेशियो को अगर मैंने बोला तो it is all green time divided by cycle length, that is small g by C के बराबर। तो उससे हम ट्रैफिक कैपेसिटी निकाल सकते हैं। तो ट्रैफिक कैपेसिटी कितनी होती है, स्मॉल जी बाय सी, इसका मतलब है green ratio multiplied by saturation capacity. तो इससे आप ट्रैफिक कैपेसिटी पता कर सकते हो। ये बहुत रेयर यूज होने वाला फॉर्मूला है, बट एक दो बार आया है इससे क्वेश्चन, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे लिखवाया है, ठीक है। नेक्स्ट आपसे बात करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो दो आपको आगे देखने को मिलेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बहुत फ्रेम होता है, तो मेक श्योर आप यहाँ से पढ़ रहे हो, ठीक है, मेक श्योर आप पढ़ रहे हो। तो मैंने बोला यहाँ पे बोल रखा है determine the cycle length and critical lane volume, determine the cycle length and critical lane volume. तो अगर आपको साइकिल लेंथ या क्रिटिकल लेन वॉल्यूम पता करना है, अगर आपको साइकिल लेंथ या क्रिटिकल लेन वॉल्यूम पता करना है, तो आपने बोला कि C is equal to N into T S L upon में one minus V C by S के बराबर। तो C is equal to cycle length is equal to N into T S L divided by one minus V C by S के बराबर। मैंने बोला यहाँ पे एन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने बोला एन यहाँ पे नंबर ऑफ फेजेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने बोला एन यहाँ पे नंबर ऑफ फेजेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। टी मैंने बोला स्टार्टअप लॉस टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, टी आपके स्टार्टअप लॉस टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और मैंने बोला वीसी यहाँ पे क्रिटिकल वॉल्यूम को बात कर रहा है, एस यहाँ पे सैचुरेशन की बात कर रहा है, है ना, सैचुरेशन कैपेसिटी की बात कर रहा है। तो ये हो गया। और आपको एक और बात बता देता हूं कि VC should never be greater than S, VC कभी भी एस से बड़ा नहीं होना चाहिए। और वीसी कैसे पता किया जाता है, तो देखो जरा यहाँ पे, अगर वीसी आप पता करना चाहते हो कि कैसे पता किया जा रहा है, तो वीसी ऐसे पता किया जाता है कि मैंने बोला यहाँ पे अगर 900 व्हीकल पर आवर जा रहे हैं, यहाँ से 700 व्हीकल पर आवर आ रहे हैं, है ना, व्हीकल पर आवर पर लेन, यहाँ से 200 व्हीकल पर आवर पर लेन आ रहे हैं, और यहां से 300 व्हीकल पर आवर पर लेन आ रहे हैं। तो अगर आपको वीसी पता करना है तो इस लेन के हाईएस्ट वॉल्यूम is this, इस लेन के हाईएस्ट वॉल्यूम इज दिस, तो 900 प्लस 300 will give you VC। 900 plus 300 क्या देंगे आपको, वीसी देंगे। तो यहां से आप वीसी निकाल लोगे और इसका सैचुरेशन वैल्यू आपको पता रहेगा। तो वीसी बाय एस जैसे ही करोगे, अगर वो वन से बड़ा आ गया तो तो वैल्यू वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी, इसका मतलब साइकिल लेंथ नेगेटिव हो जाएगी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो वीसी बाय एस कभी भी VC should never be greater than S, ठीक है, हमेशा ये छोटी वैल्यू आएगी, हमेशा छोटी वैल्यू आएगी, तभी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे वेबस्टर मेथड, वेबस्टर मेथड से भी क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो यहाँ पे बोलते हैं साइकिल लेंथ आपको पता करना है, तो cycle length C naught is equal to 1.5 L plus 5 divided by 1 minus capital Y, ठीक है। जैसे मैं बोलता हूं वैसे ही मैं याद रखता हूं कि 1.5 L plus capital 1.5 L plus 5 divided by 1 minus capital Y. यहाँ पे एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, एल यहाँ पे टोटल लॉस टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है। एल की वैल्यू होती है टू एन प्लस आर के बराबर, एन यहाँ पे नंबर ऑफ फेजेस है, आर यहाँ पे ऑलरेडी टाइम है। तो अगर आप बात करोगे कैपिटल वाई की बात करोगे तो capital Y is Y one plus Y two plus Y three, है ना, small Y one plus small Y two plus small Y three. अगर मैं वाई की बात करता हूं क्या होता है, तो Y is the ratio of normal flow to saturation flow, Y is the ratio of small y is the ratio of normal flow to saturation flow. तो यहाँ पे बोला Q is the normal flow और S is the saturation flow, तो Y, ठीक है। Similarly Y1, Y2, Y3 ऐसे देखते हैं। तो यहाँ से अगर ग्रीन टाइम की बात करता हूँ, इफेक्टिव ग्रीन टाइम की बात करता हूँ, तो देखो ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर कोई भी कैपिटल वाई बोलेगा तो it is Y one plus Y two plus Y three, इसका मतलब है Q one S one plus Q two S two plus Q three S three, ऐसे देख रहे होगे आप। और हर एक लेन का नॉर्मल फ्लो भी दिया जाता है आपको जब क्वेश्चन सॉल्व कराया जाएगा, और हर एक फ्लो का सैचुरेशन फ्लो भी दिया जाएगा। चलो अच्छा एक और बात बताता हूँ आपको, पढ़ाते पढ़ाते मेरे को ऐसा लगा, आपको पढ़ाते पढ़ाते मेरे को ऐसा लगा कि कुछ तो ऐसी बातें हैं जो क्वेश्चन के साथ की जानी चाहिए आप लोगों के साथ, सच बात है ये, तो कुछ तो ऐसी बातें हैं जो आपके साथ क्वेश्चन के साथ की जानी चाहिए। तो मैंने ऐसा प्लान किया है कि अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो तो इस वीडियो के अंत में जब ये वीडियो खत्म हो जाएगा तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, क्योंकि अगला जो वीडियो आएगा आपके पास किसी भी सब्जेक्ट का वो दो दिन बाद आएगा, ताकि आप दो दिन तक इसको रिवाइज कर पाए। तो क्या आप उन लोगों में से जो ये भी चाहते हैं कि सर आपने रिवाइज तो करवा दिया, क्वेश्चन प्रैक्टिस हर एक टाइप के एक क्वेश्चन का प्रैक्टिस और करवा देते तो हम हीरो बन जाते। तो अगर आप बोलोगे तो दो घंटे का, एक दिन में दो घंटे का प्रैक्टिस सेशन होगा जिसको हम फायर बना देंगे, मतलब next level question practice, rigorous question practice होगा जिसमें सिर्फ to the point question practice कर रहे होंगे। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं तो मेरे को जरूर से जरूर बताइएगा, ठीक है। अगर आप ऐसा चाहते हो तो मेरे को जरूर से जरूर बताइएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट अब जो हम बात कर रहे हैं वो किसके बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पे इफेक्टिव ग्रीन टाइम की बात कर रहे हैं जिसको हमने जी वन बोला, और अगर आप जी वन की वैल्यू निकालना चाहते हो तो this value is small y one by capital Y multiplied by C naught minus L के बराबर। मैंने बोला यहाँ पे सी नॉट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मैंने बोला C naught is equal to G one plus G two plus L के बराबर। तो effective green time one, effective green time two plus lost time, ठीक है, ठीक। तो ये हो गया जी वन की वैल्यू। जी टू भी चाहो तो आप जी टू निकाल सकते हो, that is Y two by capital Y multiplied by C naught minus L. तो नंबर ऑफ फेजेस अगर दो हैं तो वाई वन वाई टू निकालना पड़ेगा, अगर नंबर ऑफ फेजेस चार हैं तो आपको फिर G one G two G three G four निकालना पड़ेगा। तो जी थ्री कैसा हो जाएगा, Y three by capital Y multiplied by C naught minus L. Similarly G four कितना हो जाएगा, तो जी फोर मैंने आपको बोला कि Y four by capital Y multiplied by C naught minus L के बराबर, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको देख रहे होंगे, हम इस तरीके से इसको देख रहे होंगे। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, एक टेबल है इसके लिए पूरी, बट स्टिल मैंने जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है उसको यहाँ पे कंसिडर किया आप लोगों के लिए, है ना, मैंने यहाँ पे कंसिडर किया उसको आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे मैंने आपसे बोला कि for a two lane two way traffic, अगर हम एक किसी भी two lane two way traffic की बात कर रहे हैं तो what is the number of conflict point जो आपको देखने को मिलेंगे। तो इससे हमने पूछा कि नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट बताइए, नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट बताइए। तो अगर हम नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिएगा, अगर हम नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं तो मैं चाहूँ तो यहीं पे आप लोगों के लिए टेक्निकल रंगोली बना सकता हूँ, मैं यहीं चाहूँ तो आप लोगों के लिए टेक्निकल रंगोली बना सकता हूँ। तो ध्यान से देखो इसको कि नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट आपको कितने देखने को मिलेंगे। ये लो बना दिया, सॉरी, ठीक है। नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट की कोई बात कर रहा है, two lane two way traffic की अगर बात कर रहे हैं, two lane two way traffic की अगर बात कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अभी देखते जाइए बस। लेफ्ट टर्निंग ट्रैफिक हो गया, राइट टर्निंग ट्रैफिक देख लेते हैं। हम्म, ये लो, अब सारे पॉइंट्स को कैलकुलेट करोगे तो ये जो वैल्यू आ रही होगी ये 24 आ रहा होगा, ठीक है। ये जब सारे पॉइंट्स को आप कैलकुलेट करोगे, जितने भी मैंने डार्क कर दिए उन पॉइंट्स को अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये सारी वैल्यूज कितनी आ रही होगी आपकी, 24 आ रही होगी, ठीक है। तो ये मैंने आपसे बोला, तो ये है इस तरीके से आप कैसे नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट निकालते हो, ठीक है। जो ग्रीन वाले आपको यहाँ पे दिख रहे हैं वो लेफ्ट टर्निंग ट्रैफिक है, जो स्ट्रेट आपको दिख रहे हैं वो क्रॉसिंग ट्रैफिक है, जो आपको राइट टर्निंग ट्रैफिक दिख रहे हैं वो वीविंग ट्रैफिक आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है सर। तो इस तरीके से आप नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट निकाल सकते हो, इस तरीके से आप नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट निकाल सकते हो। नेक्स्ट चलिए आइए, नेक्स्ट आप जो बात करते हैं रोटरी डिजाइन के बारे में बात करते हैं। तो रोटरी डिजाइन जब भी करते हो तो रोटरी डिजाइन में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको भी आपको याद रखना पड़ेगा। रोटरी डिजाइन में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो देखो जरा यहाँ पे रोटरी डिजाइन में मैक्सिमम ट्रैफिक जो वो अफोर्ड कर सकता है that is 3000 vehicle per hour. Maximum traffic जो वो अफोर्ड कर सकता है that is 3000 vehicle per hour. मैंने बोला मिनिमम ट्रैफिक जो वो अफोर्ड कर सकता है that is 500 vehicle per hour, है ना। मिनिमम ट्रैफिक जो वो अफोर्ड कर सकता है that is 500 vehicle per hour. मैंने बोला जो इंटरसेक्टिंग ट्रैफिक हो सकता है that is 50% और मोर। जो भी आपका टोटल ट्रैफिक है उसके रेस्पेक्ट में 50% इंटरसेक्टिंग ट्रैफिक है तो आपको रोटरी की जरूरत है। सिमिलरली अगर right turning traffic is about 80% है तो भी आपको जरूरत है इसकी। मैंने बोला अब यहाँ पे देखो एग्जिट एंट्री, एग्जिट रेडियस की बात करी गई तो एग्जिट रेडियस हमेशा बड़ा होता है रेडियस एंट्री से, क्योंकि फोर्स किया जाता है आपके व्हीकल को कि एंट्री के टाइम पे स्लो रहो और एग्जिट के टाइम पे फास्ट रहो, तो कि ये बोला है 1.5 या 2 के बीच में। सिमिलरली आर सेंट्रल आइलैंड बोला है तो four by three times of R entry, तो सेंट्रल आइलैंड का रेडियस ज्यादा होगा एंट्री से। तो अगर इन तीनों को अरेंज किया जाएगा तो आप ये देखोगे कि आर एंट्री वैल्यू सबसे कम होती है, फिर आर सेंट्रल आइलैंड और फिर आपको आर एग्जिट देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आप जो बात कर रहे हैं हम लोग वो किसके बारे में बात कर रहे हैं, प्रैक्टिकल कैपेसिटी ऑफ रोटरी के बारे में बात कर रहे हैं। तो practical capacity of rotary QP is equal to 280 into W plus one plus E by W one minus P by three upon में one plus W by L. यहाँ पे ई किसकी बात कर रहा है, E one plus E two by two की बात करेगा। मैंने बोला डब्ल्यू विड्थ की बात कर रहा है, पी यहाँ पे प्रोपोर्शनिंग रेशियो की बात कर रहा है, W width, width of weaving section की बात कर रहा है, एल यहाँ पे लेंथ ऑफ वीविंग सेक्शन। तो देखो weaving length, width of rotary, proportioning ratio और E is equal to E one plus E two by two के बराबर, ठीक है। अब जब भी आपसे पी की बात की जाएगी तो पी पे अलग से भी क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, अलग से क्वेश्चन पी पे फ्रेम होता है। तो पी क्या है यहाँ पे, प्रोपोर्शनिंग रेशियो है और इसको बोलते हैं हम B plus C divided by A plus B plus C plus D के बराबर। तो यहाँ पे हम बी और सी को क्या बोलते हैं, तो हम बोल रहे हैं इट इज क्रॉसिंग और weaving traffic to total traffic. B plus C के बारे में बात करें तो बी इज दी क्रॉसिंग या weaving traffic, C is also the crossing और weaving traffic divided by total traffic, that is B plus C upon में A plus B plus C by D के बराबर। ठीक है, अगर आप यहाँ पे देखना चाहते हो प्रोपोर्शनिंग रेशियो कैसे निकालना है, या तो मैं सोच रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन का सेशन ले ही लूंगा अगर आप बोलोगे तो, वरना मैं फिर ऐसे दिखाता आपको कि आपको कोई भी एक लेग चूज करना पड़ेगा वन टू थ्री फोर में से कोई भी एक लेग चूज करा आपने। अब मैंने बोला कि यहाँ पे ए ट्रैफिक कौन सा है, तो ए इज द ट्रैफिक, जैसे मैंने बोला कि वन आपका है ना प्रोपोर्शनिंग रेशियो फॉर वन टू, तो वन आपका किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है। टू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने बोला एग्जिट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वन में अगर आप ए की बात करोगे तो मैंने बोला traffic that is turning toward extreme left leg while entering the rotary, तो एक्सट्रीम लेफ्ट लेग में चला गया मतलब ए पे चला गया, ये ये है आपका ए, वन से टू गया। तो व्हीकल अगर कोई भी बोलेगा वॉल्यूम वन टू, तो ये किसकी बात कर रहा है, ए की बात कर रहा है। सिमिलरली अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ से, तो क्रॉसिंग और weaving traffic turning towards right while entering the rotary, सुनना ध्यान से मेरे स्टेटमेंट को सुनना। तो बी क्या है, B is the traffic volume that is entering turning towards right while entering the rotary. तो ये बी किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, तो मैंने बोला बी रिप्रेजेंट कर रहा होगा वी वन थ्री को और प्लस वी वन फोर को। ठीक है सर, बी रिप्रेजेंट कर रहा है। मैंने बोला उसके बाद सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कि क्रॉसिंग और weaving traffic turning towards left while leaving the rotary, turning towards left while leaving the rotary. तो ये है और हमने ये बात करी, तो ये क्या है, तो अगर सी की बात करेंगे क्रॉसिंग और weaving traffic turning towards right while leaving the rotary, oh sorry turning towards left left while leaving the rotary, तो ये वैल्यू हो जाएगी V three two plus V four two, ये वैल्यू हो गई। लास्ट में बचेगा डी, तो D is the right turning traffic turning towards extreme right leg. ठीक है, तो इसका एक्सट्रीम राइट ये है, वी वन फोर हो चुका है, हाँ सर हो चुका है, डी की बात कर रहे हैं ना। फिर मैंने बोला इस, इसका एक्सट्रीम राइट ये है, तो यहाँ से हो नहीं सकता है। इसका एक्सट्रीम राइट थ्री से टू है जो कि ऑलरेडी हो गया है। इसका एक्सट्रीम राइट अगर बात करिए तो इसका फोर से थ्री है जो कि नहीं हुआ है। तो अब आप बोलेंगे कि V four three is the answer. तो इस तरीके से आप यहाँ पे ट्रैफिक वॉल्यूम निकाल सकते हैं कि क्या क्या ट्रैफिक है, कौन सा वीविंग ट्रैफिक है, कौन सा क्रॉसिंग ट्रैफिक है, कौन सा राइट टर्निंग ट्रैफिक है, कौन सा लेफ्ट टर्निंग ट्रैफिक है। ये प्रोपोर्शनिंग रेशियो में अगर आपको आता है तो आपसे क्वेश्चन बहुत इजीली बन जाएगा। और अगर प्रोपोर्शनिंग रेशियो की वैल्यू पी कुछ भी वैल्यू दे रखी है तो फिर आप वहां से प्रैक्टिकल कैपेसिटी को बहुत आसानी से निकाल सकते हो। ठीक है, तो यहां पे खत्म होता है हमारा ट्रैफिक इंजीनियरिंग, यहां पे खत्म होता है हमारा ट्रैफिक इंजीनियरिंग।
अब जो हम नेक्स्ट देखने वाले हैं वो किसके बारे में बात करेंगे, पेवमेंट डिजाइन के बारे में बात करेंगे। तो पेवमेंट डिजाइन में अगर सबसे पहले आप देखोगे तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको तीन मेथड देखने को मिलती है। One is your empirical method, तीन कैरेक्टरिस्टिक्स में हमने डिवाइड किया है। तो पहला मैंने बोला one is your empirical method, जिसमें आपने बोला GI index method, CBR method, California bearing ratio method है ना, और कैलिफोर्निया रेजिस्टिंग वैल्यू मेथड, ठीक है। तो मैंने बोला यहाँ पे तीन वैल्यू देखने को मिल रही है, जीआई, सीबीआर एंड सीवीआर। तो मैंने बोला यहाँ से अब ये कौन सा है, ये एम्पिरिकल फॉर्म, एम्पिरिकल मेथड है। मैंने बोला नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो ये है आपका सेमी एम्पिरिकल मेथड, जिसमें ट्राइक्सियल मेथड की बात होगी। फिर थ्योरेटिकल मेथड जिसमें हमारी बर्मिस्टर इलास्टिक लेयर थ्योरी की बात होगी, ठीक है। तो ये आपको याद रखने कि हम लोगों को तीन तरीके से पेवमेंट डिजाइन की बात की जाती है। मैंने बोला उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि रिजिडिटी फैक्टर क्या होता है, तो आप बोलेंगे कि कॉन्टेक्ट प्रेशर अपॉन में tyre pressure represent the rigidity factor, जो कि हमने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया। फिर हमने देखा कि हम चलो एक एक करके इन मेथड्स को देखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने बात करी एम्पिरिकल मेथड में, जिसमें हमने सबसे पहले बात करी किसकी, ग्रुप इंडेक्स मेथड की बात करी। तो ग्रुप इंडेक्स मेथड का फॉर्मूला बोलता है it is 0.2 A plus 0.001 B C plus sorry zero zero point zero zero five A C plus zero point zero one B D. तो यहाँ पे बोला है zero point two A plus zero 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 five A C point zero one B D. तो यहाँ पे बोला है ए की वैल्यू क्या है, it is P minus thirty five, B की वैल्यू पी माइनस फिफ्टीन, और ये दोनों वैल्यू 40 से बड़ी नहीं होना चाहिए। इन दोनों को याद रखने का तरीका है कि इन दोनों का सम जो आएगा वो 50 के बराबर आएगा। Similarly C is W L minus forty and D is I P minus ten, इन दोनों का भी सम जो आएगा वो 50 के बराबर आएगा। तो देखो डब्ल्यू एल क्या किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, P is the percentage fineness को रिप्रेजेंट कर रहा है, डब्ल्यू एल यहाँ पे लिक्विड लिमिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, I P यहाँ पे प्लास्टिसिटी इंडेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और I P क्या होता है, liquid limit minus plastic limit, ठीक है। तो अगर कोई भी आपसे बोलेगा कि I P की वैल्यू बताइए प्लास्टिसिटी इंडेक्स, तो आप बोलेंगे it is liquid limit minus plastic limit will give you IP का वैल्यू। तो आप यहां से निकाल लेते हो। और जीआई इंडेक्स की वैल्यू जो वो कहां से कहां लाई करती है, तो जीआई की जो वैल्यू, ग्रुप इंडेक्स की जो वैल्यू है वो 0 से 20 के बीच में लाई करती है। 0 इज ऑन दी अच्छा साइड, 20 इज जितनी ज्यादा वैल्यू देगी उतना ज्यादा क्वालिटी खराब वाली साइड, ठीक है, याद रहेगा इस बात को। तो ये तो फॉर्मूला बहुत इजीली आपने देखा होगा, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में भी आपको पूछा जाता है, तो आप इसको बहुत आसानी से देख सकते हो। नेक्स्ट हम बात करें California bearing resist, California bearing ratio method, CBR method बोला जाता है। सीबीआर मेथड से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मेरे को लगता है कि CBR method is one of the easiest method जिससे क्वेश्चन आएगा और आप फटाक से कर दोगे। तो यहाँ पे बोला गया है कि अगर आपको किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर आपको सीबीआर वैल्यू पता करनी है, अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको सीबीआर वैल्यू पता करनी है तो CBR value at any any penetration, whether it is 2.5 mm penetration और whether it is 5 mm penetration, the value is load taken by the soil, कितना लोड ले रही है soil divided by the standard load multiplied by 100। तो अगर आप यहां से देखोगे तो सीबीआर एट 2.5 mm पेनिट्रेशन, तो मैंने बोला लोड कितना लिया सॉइल ने P1 KG, स्टैंडर्ड लोड कितना था 1370 मल्टीप्लाइड बाय 100।
Similarly CBR at 5 mm penetration is P2 load लिया, 2055 kg is the standard load multiplied by 100, तो ये हो गया वैल्यू, ठीक है। सिमिलरली अगर यहां से आपका जो भी मैक्सिमम वैल्यू आता है 2 mm पेनिट्रेशन और 5 mm पेनिट्रेशन में जो भी आपका मैक्सिमम वैल्यू होगा उसी को आप कंसिडर करोगे क्या, उसी का सीबीआर वैल्यू होगा। तो यहाँ पे जनरली, जनरली 2.5 mm की वैल्यू ज्यादा थी, लेकिन इंटरव्यू में आप किसी भी दिन बैठे होगे और अगर आपके 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू उन्होंने बोला कि पाँच, 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज्यादा आई है, तो आप उनको बोलना कि देखो यार हो सकता है कि 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज्यादा आई हो। आप उनको बोलिएगा कि हो सकता है कि 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज्यादा आई हो, तो बोलेंगे हाँ आई है, तो बोलेंगे अब क्या करना है, तो उनको बताइएगा कि फिर से एक बार क्रॉस चेक करो आंसर को, फिर से एक बार प्रोसेस को रिपीट करो, और फिर भी 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज्यादा आती है तो फिर भूल जाओ, तो फिर भूल जाओ, फिर मत करो कैलकुलेशन, ठीक है। फिर आप आंसर जो रिपोर्ट करो वो 5 mm पेनिट्रेशन के अकॉर्डिंग रिपोर्ट कर दो, सीबीआर का जो भी आंसर है उसको 5 mm पेनिट्रेशन के अकॉर्डिंग रिपोर्ट कर दो, ठीक है। तो यहाँ से सीबीआर वैल्यू आ जाती है। कई बार स्टैंडर्ड स्ट्रेसेस के बारे में बात की जाती है, तो स्टैंडर्ड स्ट्रेस की वैल्यू तो ऐसी है जो आप याद रख सकते हो, क्यों? क्योंकि ये होता है standard load divided by area, plunger का एरिया, और ये प्लंजर का एरिया है pi by four five square है ना, 5 सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो यहां से देखोगे तो आप बोलोगे 70 KG per centimetre square for the for 2.5 mm penetration. और यहाँ पे 5 mm पेनिट्रेशन के लिए आपने बोला कि it is 105 kg per centimetre square because 2055 is the standard load and area will remain same. तो this both the, both the things will remain same, तो स्टैंडर्ड स्ट्रेस will remain same, ठीक है सर। मैंने बोला अगर आपके पास सीबीआर वैल्यू आ गई है और अब अगर थिकनेस ऑफ पेवमेंट पता करना चाहते हो तो thickness of pavement T is equal to under root of 1.75 P. Capital P किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। सीबीआर का वैल्यू यहाँ पे परसेंटेज में रखना है आपको। यहाँ पे बोला कैपिटल पी व्हील लोड है, स्मॉल पी इंटू पाई के बराबर। तो यहाँ पे कैपिटल पी व्हील लोड को रिप्रेजेंट कर रहा है, स्मॉल पी टायर प्रेशर को रिप्रेजेंट कर रहा है। देखो इस पूरे की जगह कई बार आप ए स्क्वायर भी लिख सकते हो, कैसे? तो मैंने बोला small P is equal to capital P load upon में area pi, pi A square, pi R square, और A square is equal to P upon में स्मॉल पी इंटू पाई। यही सेम बात लिखी हुई है, इसका मतलब आप इसको कई बार ए स्क्वायर भी लिखा हुआ देख सकते हो। पर यहाँ पे जो थिकनेस ऑफ पेवमेंट है it should never be greater than 12%। CBR greater than 12% के लिए वैलिड नहीं है ये। तो अगर आपके सीबीआर की वैल्यू 12% से ज्यादा हो जाती है तो this equation is not valid to find the thickness of the pavement, thickness नहीं पता कर पाओगे आप। तो देखा आपने सीबीआर की वैल्यू कितनी आसानी से निकाली जा सकती है और उसके थ्रू कितने सारे कैलकुलेशंस को परफॉर्म किया जा सकता है। ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आ गई। अगर ये भी बात समझ में आ गई तो नेक्स्ट आ जाइए मॉडिफाइड सीबीआर मेथड। मैंने बोला मॉडिफाइड सीबीआर मेथड से भी आपको भतेरे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो भतेरे क्वेश्चन को सॉल्व भी तो करना पड़ेगा। तो मैंने बोला अगर इसके फॉर्मूला की बात करोगे तो यहाँ पे हम number of standard axle calculate करते हैं।
यहाँ पे हम number of standard axle calculate करते हैं, जिसको हमने बोला कि N S is equal to three sixty five into A into one plus R by hundred whole raise to the power N minus one upon में आर बाई हंड्रेड। ठीक है, इस तरीके से आप इस फॉर्मूले को याद रख पाओगे। तो हमने बोला three sixty five A into one plus R by hundred whole raise to the power N minus one divided by R by hundred. ठीक है, multiplied by F one F two F three, ये तीनों आपके फैक्टर्स हैं। जैसे कि हमने बोला lane safety factor, load safety factor, vehicle damage factor. ठीक है, तो तीनों फैक्टर की बात की जाएगी, तीनों फैक्टर को अलग तरीके से निकाला जा सकता है, तीनों फैक्टर के लिए कुछ कुछ डिफरेंट वैल्यूज दी जाएगी। यहाँ पे आपने बोला कि ए की वैल्यू क्या है, तो हम यहाँ पे बात करते हैं कि ए की वैल्यू कभी भी आपको निकालना है तो it is P into one plus R by hundred whole raise to the power X के बराबर। तो P is equal to A is equal to P into one plus R by hundred whole raise to the power X के बराबर। और एक्स की वैल्यू फिर हम कहाँ से निकालेंगे, एक्स बोलेगा जो भी आपका कंस्ट्रक्शन ईयर है, एक्स बोलेगा जो भी आपका कंस्ट्रक्शन ईयर है कि कितने साल कंस्ट्रक्शन ईयर, तो कितने साल तक आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करेंगे वो है आपका कंस्ट्रक्शन ईयर, जिसको हम एक्स से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आर मैंने बोला यहाँ पे रेट ऑफ ग्रोथ की बात कर रहा है, पी मैंने बोला यहाँ पे प्रेजेंट ट्रैफिक की बात कर रहा है। ठीक है, पी यहाँ पे प्रेजेंट ट्रैफिक की बात कर रहा है। तो ए की वैल्यू हम इस तरीके से निकालते हैं, A is equal to P into one plus R by hundred whole raise to power X. ये अगर पता चल गया तो कई बार व्हीकल डैमेज फैक्टर जो है, हम यहाँ पे एक फैक्टर है उसको अगर आपको पता करना है, जिसको हम वीडीएफ भी बोलते हैं, इसको याद रखना है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं ना। तो N S is equal to, आपको बस फॉर्मूला याद कर लेना, अपने आप पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, सारी वैल्यू दी रहती है आपको। आर रेट ऑफ ग्रोथ है, जनरली नहीं दे रहे तो 7.5% कंसिडर कर लेना। ए की value P into one plus R by hundred whole raise to the power X से कैलकुलेट कर लोगे। ठीक है, एक्स क्या है, कंस्ट्रक्शन ईयर, जो भी आपका जब से स्टार्ट हुआ है और पूरा टाइम होने में कितना टाइम लगेगा वो एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। एन यहाँ पे जो आप एन देख रहे हो वो डिजाइन लाइफ की बात कर रहा है, तो यहाँ से एन को भी हम देख लेंगे कि कितना डिजाइन लाइफ है। ठीक है सर, जब मैं आपसे व्हीकल डैमेज फैक्टर की बात कर रहा हूँ तो ई ए एल एफ निकालते हैं, यहाँ पे इक्विवेलेंट एक्सल लोड फैक्टर की बात करते हैं। तो इसमें हम क्या बोलते हैं कि हमारा एल है और ये हमारा एल एस है, जो भी लोड अपॉन में स्टैंडर्ड लोड, जो भी लोड लग रहा है अपॉन में स्टैंडर्ड लोड। अब ये स्टैंडर्ड लोड जनरली हम लोग आ, अगर मैं मैं बात करता हूँ आपसे स्टैंडर्ड लोड के बारे में, तो ये जो स्टैंडर्ड लोड है हम जनरली क्या कंसिडर करते हैं, तो हम आ, single axle dual wheel on both the side consider करते हैं, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं कि 8.2 टन्स की बात करते हैं हम लोग। तो एल अपॉन एल एस की बात कर रहे हैं, whole raise to the power 4। तो यहाँ से आप व्हीकल डैमेज फैक्टर को आराम से निकाल सकते हैं, है ना। यहाँ पे एक क्वेश्चन भी बना हुआ है, बहुत अच्छा gate examination में आया हुआ, 2015 का I think question है। नेक्स्ट अब जो हम बात कर रहे हैं semi empirical method, tri triaxial method के बारे में बात कर रहे हैं, तो T is equal to three P X Y under divided by two P S delta का होल स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर। जब हम किसकी बात कर रहे हैं, सिंगल एक्स, सिंगल लेयर की बात कर रहे हैं, तो अगर हम सिंगल लेयर की बात करें तो this is the formula that has been used. X and Y are the different coefficient, one is dependent on the rainfall, one is traffic. ठीक है, ई एस यहाँ पे आ, किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मैंने बोला ई एस यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है modulus of elasticity of soil को रिप्रेजेंट कर रहा है, डेल्टा यहाँ पे डिफ्लेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, पी यहाँ पे लोड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये यहाँ पे रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरीके से आप क्या निकाल लेते हैं, थिकनेस ऑफ the pavement पता करने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली इन्होंने बोला कि अगर ये सिंगल लेयर के लिए बात नहीं कर रहे होंगे तो फिर आप क्या करेंगे, आगे इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे E S by E P whole raise to the power one by three. देखो क्वेश्चन यहाँ से नहीं आने वाला पूरा, क्वेश्चन आएगा कि थिकनेस और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी में आप क्या रेशियो जानते हैं, क्या रिलेशन जानते हैं, तो टी वन अपॉइंट में T two is equal to E P two by E P one whole raise to the power one by three. ठीक है सर। नेक्स्ट अगर मैं आपसे बात करता हूं तो नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन बाय बर्मिस्टर। तो बर्मिस्टर ने क्या इक्वेशन दी होगी, तो अब हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट थ्योरेटिकल मेथड की बात कर रहे हैं। तो मल्टीपल लेयर्स के लिए जो उन्होंने डिफ्लेक्शन इक्वेशन दी थी that is 1.5 P into A by S into delta, ये सॉरी फ्रिक्स एफ टू। ये कब बोल रहे हैं हम, एफ टू कब आएगा आपके पास, जब हम यार मतलब नॉर्मल कंडीशन में आपके पास फैक्टर नहीं आएगा, मल्टीप्लिकेटिंग फैक्टर। ठीक है, तो मैंने बोला अगर आप फ्लेक्सिबल पेवमेंट के लिए बात कर रहे हैं तो जो deflection value that is 1.5 P tyre pressure into A divided by E S modulus of elasticity of soil. और उसी के बाद अगर हम यहाँ पे बात करते हैं आ, इसकी जगह हम फ्लेक्सिबल पेवमेंट की जगह रिजिड पेवमेंट की बात करते हैं तो delta is equal to 1.18 into P into A by E S की बात करते हैं। ठीक है, ये रहा 1.18 into P into A S A by E S. ठीक है, ठीक। मैंने बोला नेक्स्ट हम बात करते हैं radius of relative stiffness, direct formula याद करो E H cube by twelve K one minus mu square whole raise to the power one by four. ठीक है, तो आप रेडियस ऑफ रिलेटिव स्टिफनेस का अगर फॉर्मूला याद कर लेते हो E H cube by twelve K one minus mu square whole raise to the power four one by four. तो आपने बोला कि देखो जरा यहाँ पे ई क्या है, यहाँ पे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, एच क्या है पे थिकनेस ऑफ पेवमेंट है, के यहाँ पे आ, दिख नहीं रहा, हाँ के स्टिफनेस कोएफिशिएंट है और म्यू यहाँ पे पॉइजन्स रेशियो है। तो इनकी वैल्यू को चेंज करके एक बहुत ही इजी क्वेश्चन फ्रेम होता है। जनरली आपसे इक्वेशंस याद होना चाहिए, इक्वेशन के बेसिस पे क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहे हैं equivalent radius of resisting section की अगर बात करता है तो equivalent radius of resisting section अगर ए की वैल्यू लेस देन 1.724 एच है तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1.6 A square plus H square minus 0.675 H. और अगर ए की वैल्यू बड़ी हो जाती है 1.74 एच से तो बी इज इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा, ए के बराबर। तो these are the few few things जो आपको पेवमेंट डिजाइन में मैंने आपको बताई। इसके बाद चलिए आइए थोड़ी सी और बात करते हैं। तो अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये तो हो गया डिजाइन ऑफ फ्लेक्सिबल पेवमेंट। जब हम डिजाइन ऑफ रिजिड पेवमेंट के बारे में बात करते हैं तो डिजाइन ऑफ रिजिड पेवमेंट में मैं चाहूंगा आपसे कि आप क्या करिएगा, जो वेस्टरगार्ड इक्वेशन है वो आप सारी इक्वेशन को एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि GATE पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सिमिलरली अब यहाँ पे मैं आपसे टेम्परेचर करेक्शन की या टेम्परेचर स्ट्रेस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं स्ट्रेसेस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं रिजिड पेवमेंट की बात कर रहा हूँ अब आपसे।
<coughs> तो अगर मैं आपसे रिजिड पेवमेंट के बारे में बात करता हूँ तो यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, तो मैंने बोला टेम्परेचर स्ट्रेस की अगर मैं बात कर रहा हूँ आपसे यहाँ पे, तो टेम्परेचर स्ट्रेस आपको यहाँ पे क्या बोल रहा है, तो दिस टेम्परेचर स्ट्रेस में हमने बोला कि हम फ्रिक्शनल फोर्स की बात करेंगे और frictional force S F is equal to किसके बराबर, F into gamma C into L X by two के बराबर, ठीक है, F into gamma C into L X by two के बराबर। ये है आपका फ्रिक्शनल फोर्स अगर फ्रिक्शनल स्ट्रेसेस में देखा जाए। सिमिलरली अगर आप एक्सपेंशन जॉइंट के लिए बात करते हो तो एक्सपेंशन जॉइंट में मैंने आपसे बोला था कि change in length is equal to L alpha delta T के बराबर होना चाहिए, जिसमें कि मैंने आपको ये बोला था कि भाई क्या होता है एक्सपेंशन जॉइंट में कि ये जॉइंट आपने छोड़ रखा है तो यहां से डेल्टा बाई टू बढ़ेगा और यहां से डेल्टा बाई टू बढ़ेगा और यहां पे हमारे पास बच जाएगा डेल्टा बाई टू बीच में, तो 50% ही एक्सपांड होता है, जानबूझ के छोड़ा जाता है इतना। तो यहाँ पे बोला गया कि विड्थ ऑफ एक्सपेंशन जॉइंट कितना कंसिडर किया जाता है जनरली, तो आपने बोला 2.5 centimetre. Similarly spacing between the expansion joint जो कंसिडर करी जाती है that is equal to 140 metre. अगर कॉन्ट्रेक्शन जॉइंट की बात करी जा रही है तो कई बार आपसे डॉवेल बार की बात की जाएगी कि डॉवेल बार इंसर्ट किया, डॉवेल बार इंसर्ट नहीं किया, length of direction of traffic में कौन से बार्स को प्रोवाइड किया जाता है, perpendicular to the direction of traffic कौन से बार्स को प्रोवाइड किया जाता है, ये सारी बातें बेसिक है। तो मैंने बोला यहाँ पे अगर कोई भी डॉवेल बार यूज नहीं किया जाता है तो अगर आपसे फ्रिक्शनल फोर्स की बात की जाएगी तो it is F into gamma C into L X by two के बराबर, जहां पे एफ की वैल्यू आप 1.5 कंसिडर करोगे, गामा सी की वैल्यू 2400 केजी पर मीटर क्यूब कंसिडर करोगे। सिमिलरली केस नंबर टू में जब बात की जाएगी कि डॉवेल बार अगर प्रोवाइडेड है तो फिर लेंथ एल एक्स की क्या बात होगी, तो it is two into sigma S T A S T divided by F into gamma C into B into H के बराबर। सिग्मा एस टी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, स्ट्रेस इन स्टील को रिप्रेजेंट कर रहा है, एरिया ऑफ स्टील को रिप्रेजेंट कर रहा है, कॉन्क्रीट के गामा सी की बात कर रहा है, विड्थ ऑफ पेवमेंट की बात कर रहा है, हाइट ऑफ पेवमेंट की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहां से लेंथ की बात आ जाएगी एल एक्स, तो L X is equal to two into sigma S T A S T, जो भी अब इसमें से पूछेगा हम आराम से निकाल के दे देंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं डिजाइन ऑफ टाई बार के बारे में। तो यहाँ पे एरिया ऑफ स्टील निकालना मैंने आपको पहले सिखाया, तो F into gamma C into B into H by sigma S T. अब अगर ये ए एस टी आ गए तो स्पेसिंग आप कैसे निकालोगे, मैंने बोला pi by four A square divided by total area multiplied by thousand will give you the spacing, ठीक है सर। मैंने नोट डाल के लिखवाया है यहाँ पे कुछ बात, तो मैंने नोट डाल के लिखवाई है यहाँ पे कि phi should not be greater than twenty M M. जो भी आप बार डाल रहे हो टाई बार में वो 20 एम एम से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Tie bar should not be greater than 75 centimetre, तो टाई बार 75 सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। लेंथ ऑफ टाई बार अगर आप जानना चाहते हो तो उसके पहले हमने बोला, हमने डेवलपमेंट लेंथ बोली है, और डेवलपमेंट लेंथ होता है sigma S T into phi upon में फोर टाउ बी डी, ठीक है, four tau B D, tau B D है ये, ठीक है, बेंडिंग स्ट्रेस जिसको बोलते हैं, तो फोर टाउ बी डी, तो sigma S T into phi into four tau B D. अगर आप लेंथ ऑफ डेवलपमेंट अगर आप ये पता करना चाहते थे कि what is the length of tie bar, तो length of tie bar is twice of, length of tie bar is twice of development length, length of tie bar. तो यहां से आप आराम से लेंथ ऑफ टाई बार निकाल लोगे, जिसकी वैल्यू है sigma S T into five upon में टू टाउ बी डी, ठीक है, जिसकी वैल्यू है सिग्मा एस टी अपॉन में फाइव इंटू में five divided by two tau B D, ठीक है। तो यहां पे हमारा खत्म होता है कौन सा सेक्शन, तो मैंने बोला यहां पे हमारा पेवमेंट डिजाइन भी खत्म होता है। तो अब इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट आ रहे हैं, खत्म, तो इससे रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट आ रहे हैं, अगर आपको लगता है कि सर मेरे को क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में डालिएगा, क्योंकि ये वीडियो माइट भी हो सकता है 9 बजे स्टार्ट हो, 11 बजे खत्म हो रहा हो, क्योंकि ये वीडियो है वन आवर फोर्टी सेवन मिनट का, फोर्टी एट मिनट का, तो मतलब आपका मैंने 2 घंटे के अप्रॉक्स में मैंने आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर्मूलाज को रिवाइज करवाया। ऐसे ही 8 सब्जेक्ट इस मंथ में आपको मिलने वाले हैं, तो ज्यादा से ज्यादा अपना सपोर्ट रखिए। कोई भी वीडियो आपको दिखता है, लिंक दिखता है, तो उसको पहले लाइक करिए, ताकि आप लोगों का जो कनेक्शन है, आप लोगों का जो ड्राइविंग फोर्स है, वो हम लोगों को और जीलियस बनाए। अगर आप चाहते हैं कि क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालें कि सर मजा आ गया इस तरीके के वीडियोस में, और ऐसे और भी वीडियोस हमारे लिए करते रहिए। इसके बाद रिगरस क्वेश्चन प्रैक्टिस 2 दिन रखेंगे हम लोग, कल और परसों। तो बस मिलते हैं आप लोगों से कल और परसों, और अपनी प्रिपरेशन को पीक पे ले जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोई भी चीज अगर आप मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो मुझे जरूर बताइए। इसके नोट्स आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिंड मिलेंगे या फिर Adda247 की ऐप पे मिल जाएंगे, ठीक है। Till then bye bye, thank you so much and love you all.